37 नंबर क्वेश्चन कहता है तीन कॉन्सेंट्रिक सर्कल की जो रेडियस है वो four is to five is to seven है, तो आंतरिक वृत्तों के बीच के क्षेत्रफल का दो बाहरी वृत्तों के बीच के क्षेत्रफल से क्या अनुपात होगा। थ्योरी में आपको सब कुछ बता दिया गया है, फिर भी थोड़ा सा बताया जाएगा, थोड़ा सा बताया जाएगा। समझो, ये एक सर्कल है जिसकी रेडियस r होती है, बोलो हाँ। देखा जाए r as a treat होता है रेडियस, और अगर हम ऐसे लाइन और मिला दें तो ये r हो जाएगा, तो ये टू आर हो गया जो कि d के बराबर और d फॉर डायामीटर जिसे हम व्यास कहते हैं। ये लाइन ऐसे मिला दी, इसे हम जीवा कहते हैं। सबसे बड़ी जीवा केंद्र से गुजरती है जिसे हम व्यास कहते हैं। जीवा को इंग्लिश में कॉर्ड बोला जाता है। छोटी छोटी बातों को समझिएगा। सर्कल का एरिया बच्चा बच्चा जानता है कि पाई आर स्क्वायर होता है, this is the area. Circumference यानी एक तरीके से परिधि, कभी-कभी इसका शब्द यूज होता है पेरीमीटर, यानी परिमाप भी वर्ड यूज होता है। साथ ही साथ ये जो वैल्यू होती है वो टू पाई आर होती है। थोड़ा सा प्रकाश डाला जाए, सर्कल की त्रिज्या, सरकमफेरेंस और एरिया पे। अगर त्रिज्या आर होती है तो सरकमफेरेंस टू पाई आर होता है और एरिया पाई आर स्क्वायर होता है। ये बात हर एक बच्चे को मालूम है और मालूम होनी भी चाहिए। प्यारे दोस्तों, अगर त्रिज्या सात है तो सरकमफेरेंस याद रखना चौवालीस होगा और एरिया एक सौ चौवन होगा, ये भी आपको याद रखना होगा। अगर त्रिज्या सात होती है तो two into pi by two into बाईस बड़ा सात, आर की वैल्यू सात तो चौवालीस आएगा परिमाप, और क्षेत्रफल एक सौ चौवन। अगर त्रिज्या चौदह होती है तो परिमाप अट्ठासी हो जाएगा बट एरिया छह सौ सोलह हो जाएगा, जस्ट चार गुना। कहने का सेंस क्या है कि अगर त्रिज्या में x का मल्टीप्लाई होता है तो परिमाप में भी x का यानी चौवालीस में x का मल्टीप्लाई होगा, लेकिन जो क्षेत्रफल है उसमें x स्क्वायर का मल्टीप्लाई होगा।
तो इतने टाइम्स बढ़ता है। अब बाकी हम लोग क्वेश्चंस पे देखेंगे ये तरीका कहां पर कैसे यूज हो रहा है, इट्स डिपेंड्स ऑन क्वेश्चन। ये बात सभी लोग समझ गए होंगे। एक बात और बता दें, सर्कल के केस में या एरिया के केस में भी पाई का मल्टीप्लाई होता है और परिमाप में भी पाई का। कभी-कभी हमें ऑप्शंस में 11 का मल्टीप्लाई देख लेना चाहिए। अगर चार में से कोई एक है 11 का मल्टीप्लाई तो वही आंसर है, 99% तो फिर वही होता है। अगर चार में दो है तो फिर हम और तरीकों से चेक करो और आंसर को बताओ। तो ये चीज आपने सीख ली, बोलो हाँ। इसी में थोड़ा सा और प्रकाश डाल दें। बाकी प्रकाश अवस्थी ऐप में जो थ्योरी है सर्कल का, तो काफी कुछ पढ़ाया हुआ है, थ्योरी को जरूर पढ़ें तभी बहुत बेनिफिट होगा। कुछ छोटी-छोटी बातों को समझो। ये क्वाड्रेंट होता है आर आर, ये क्वाड्रेंट होता है। ये सेमी सर्कल जिसे हम अर्ध परिमाप कहते हैं, ठीक है। अच्छा नहीं बनना है इसलिए बार-बार रफ कर रहा हूं क्योंकि ये अच्छा नहीं बन रहा है। अब चलो ठीक है, ये क्यों बना रहे हैं अभी सब समझ में आ जाएगा, ठीक है, क्योंकि जैसे धीरे-धीरे बढ़ेंगे तो कई सारे क्वेश्चंस आए हुए हैं अच्छे लेवल के, तो वो यहां से बेनिफिट मिलेगा। देखो सभी बच्चा बच्चा जानता है कि सर्कल का एरिया पाई आर स्क्वायर होता है, बच्चा बच्चा जानता है। अब जैसे कोई एक पिज्जा है, उसके चार टुकड़े कर दिए जाएं और इस टुकड़े का एरिया पूछा जाए, यानी ये क्वाड्रेंट, तो pi by pi R square by four इसका एरिया होगा। अगर इन दो टुकड़ों का एरिया पूछा जाए तो ये आएगा pi R square by four, but इसका टू टाइम्स। तो सेमी सर्कल का भी लोग याद कर लेते हैं, pi R square by two होता है एरिया। अब तीन क्वाड्रेंट का पूछ लिया जाए तो three into Pi r square by four, ये इसका एरिया, और सर्कल का तो पाई आर स्क्वायर होता है। बोलो हाँ, ये चीजें सभी लोग जानते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट, अब ध्यान देना। इसका परिमाप, वैसे तो जनरल लिख दे रहे हैं, फिर डायरेक्ट शॉर्टकट लिख देंगे। इसका परिमाप जो होगा वो टू पाई आर, चार टुकड़े होते हैं, मतलब पूरा का टू पाई आर, उसका वन फोर्थ पार्ट है तो चार से डिवाइड प्लस टू आर। यहां आप पाई की वैल्यू रख के सॉल्व करेंगे तो ये वैल्यू जो आएगी वो आएगा क्या, पाई रख के तो पच्चीस बटा सात आर आएगा। यानी इसका पूरा का पूरा डायरेक्ट अगर पैरीमीटर याद किया जाए तो पच्चीस बटा सात आर आएगा। सेम चीज यहां पर भी अगर इसका परिमाप की बात करें तो इसका परिमाप बच्चा याद कर लेता है two pi r by two, क्योंकि आधा टुकड़ा हो रहा है, plus r r two r. जब पाई की वैल्यू रखकर सॉल्व करोगे तो ये वैल्यू आएगी छत्तीस बटा सात आर. सेम अब इसमें बच्चा याद कर लेता है तो कहता है तीन बटा चार होता है टू पाई आर के, और आर आर जोड़ देगा टू आर. यहां पर भी वैल्यू रखोगे तो ये हो जाएगा forty seven by seven r. Circle का सभी जानते हैं तो चवालीस बटा सात आर होगा। क्यों? क्योंकि ये टू पाई आर ही होता है। इसको अगर कभी याद करना है तो बच्चा याद कर सकता है, जैसे हमने लिखा है ग्यारह का डिफरेंस ऊपर की वैल्यू पे दिख रहा है, तो इसीलिए पहले में पच्चीस बटा सात आर, दूसरे में छत्तीस बटा सात आर और तीसरे में सैतालीस बटा सात आर. कभी आपसे ये क्वेश्चन भी जनरली पूछ सकता है कि ये क्वाड्रेंट दे दिया, मतलब एक क्वाड्रेंट, दो क्वाड्रेंट, तीन और चार क्वाड्रेंट, सबसे ज्यादा परिमाप किसका होता है? तो तीन क्वाड्रेंट का सबसे ज्यादा पेरीमीटर होता है forty seven by seven r ये होता है। तो इन सब चीजों को हमें पढ़ना चाहिए, तभी हम सीख पाते हैं। बाकी बहुत कुछ सिखाएंगे, बिना सीखे कुछ नहीं होगा, ठीक है। तो ये थ्योरी है, और भी छोटी सी थ्योरी है उसको भी तैयार कर लेते हैं। वैसे तो बहुत कुछ है, फिर लगातार क्वेश्चंस कराते हैं, बहुत कुछ है, क्या किया जाए। अब हर चीज तो नहीं बता सकते ना, अभी पॉसिबल नहीं है क्योंकि क्वेश्चंस कराने, इसलिए थ्योरी के अलग से लेक्चर हैं प्रकाश अवस्थी ऐप में, पहले उनको पढ़ो, खुशी मिलेगी। मतलब MENSURATION 2D को अच्छे से पढ़ो। अब इसमें क्या है बच्चा, ये एक सेक्टर है और ये एंगल थीटा है, ये त्रिज्या आर, ये आर। अब अगर हमें इसका पूरे का एरिया बोले तो इसे बोलते हैं area of sector OAB कर दो, OAB। OAB का जो क्षेत्रफल होगा सीधे याद करो pi r square theta upon 360 होगा। अगर हमसे कह दे लेंथ ऑफ आर्क, चाप की लंबाई बताओ, इसे बोलते हैं लेंथ ऑफ आर्क।
चाप की लंबाई ए बी, तो वो वैल्यू जो होती है वो 2 pi r theta upon 360 होती है। फिर हमसे किसी क्वेश्चन में कह दे कि पेरीमीटर ऑफ सेक्टर OAB या इसकी लेंथ बता दो इस टाइप से, तो ये OAB मतलब पेरीमीटर ही बोलेगा या सरकमफेरेंस भी बोल सकता है, पेरीमीटर ऑफ OAB। तो ये होता है 2 pi r theta upon 360 plus two r होता है। ठीक है, बढ़िया से इसको पढ़िए, प्यार से सीखिए। 30 से 35 घंटे की थ्योरी की वीडियो दिए गए हैं MENSURATION 2D, जिससे आप ज्योमेट्री भी सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, चलिए ये सब विस्तार में बताया गया है थ्योरी में, यहां भी करा दिया। अब इसको पढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन कहता है तीन संकेंद्रीय वृत्तों की त्रिज्या इतने इतने के अनुपात में दो आंतरिक वृत्तों के बीच के क्षेत्रफल का दो बाहरी वृत्तों के बीच के क्षेत्रफल से क्या अनुपात होगा। ठीक है, तीन सर्कल बोल रहा है, तीन बना लेंगे, जब बोल रहा है तो बना लेंगे भाई, सीधी बात है। चलिए देखते हैं क्या खेला है इसमें। कहते हैं तीन संकेंद्रीय वृत्तों की त्रिज्या 4 5 7 के अनुपात में। ठीक है, पहले की त्रिज्या आप फोर are, four are कर दीजिए, दूसरे की फाइव are कर दीजिए और तीसरे की सेवन are कर दीजिए। फोर are, five are और सेवन are. दो आंतरिक वृत्तों के बीच के क्षेत्रफल का दो बाहरी वृत्तों के क्षेत्रफल के क्षेत्रफल से क्या अनुपात होगा। दो आंतरिक वृत्तों का क्षेत्रफल दो बाहरी वृत्तों के क्षेत्रफल से क्या अनुपात होगा। ठीक है, मतलब इस पोर्शन का जो क्षेत्रफल है और बाहर के क्षेत्रफल से क्या होगा, यही बोल रहा है। तो क्या होगा, पाई पांच आर का स्क्वायर माइनस फोर are का स्क्वायर, नीचे पाई ऐसे रहेगा, सात आर का होल स्क्वायर माइनस पांच आर का होल स्क्वायर। इसको सॉल्व करो, पाई से पाई गया दोस्तों, 25 में 16 गया यानी नाइन are square हुआ, 49 में से 25 गया 24 आर स्क्वायर हुआ। ये वैल्यू 3/8 आएगी। Three by eight is the right answer of this question. इस क्वेश्चन का आंसर 3/8 आएगा। 37 का सही उत्तर 3/8 होगा। बोलो मगर प्यार से। तो हर चीज को धीरे धीरे पढ़िए और चीजों को सीखिए।
एक बच्चा स्टार्ट स्कूल स्टार्ट स्कूल लिख रहा है, मासूम सा बच्चा है। सैंतीस के बाद अड़तीस नंबर क्वेश्चन, बड़े प्यार से पढ़ेंगे। कहता है बयालीस सेंटीमीटर व्यास वाले किसी वृत्त से एक त्रिज्याखंड काट दिया गया, यदि त्रिज्याखंड का 150 डिग्री है तो इसका क्षेत्रफल क्या होगा। एक चीज समझो, इसमें पाई का गुणा हुआ होगा, पाई का मतलब बाईस बटा सात यानी 11 का मल्टीपल आंसर। पहले क्योंकि अप्रोक्स में कहीं कुछ दिया नहीं गया तो 11 का मल्टीपल देखो, सात पांच बारह, सात पांच बारह इसके चांसेस हैं, 14 इसके नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, यानी बिना पेन चलाए आप आंसर नंबर ए को ही मार दोगे क्योंकि यही आंसर हो जाएगा। बात की बात है, पूरी मेहनत अपनी जगह, ये तरीका अपनी जगह, ठीक है, इसमें कोई लॉलीपॉप नहीं है। हमने थोड़ी देर पहले ही आपको प्रचंड ज्ञान दे दिया था। क्या ज्ञान दे दिया था? साफ बताया था कि भैया ये पाई और ये पाई, यानी 11 का मल्टीपल पे हमें थोड़ा सा ध्यान देना पड़ेगा। अगर चार ऑप्शन में सिर्फ एक ऑप्शन 11 का मल्टीपल है तो डायरेक्ट आंसर मार दो, ज्ञान अपनी जगह, सिलेक्शन के लिए तैयारी अपनी जगह, सीधी सी बात है, समझ गए कि नहीं? तो वो मार दो। और अगर चार में से दो ऑप्शन है तो भैया फिर ज्ञान अपनी जगह, फिर ज्ञान से ही सॉल्व होता है। तो ये तो इसका डायरेक्ट सॉल्यूशन हो गया, पर हम लोग तो बताएंगे क्योंकि हम लोग मासूम से लोग हैं, सीधी सी बात, हमें तो हर चीज बताना चाहिए। पर आपको जो बताया शॉर्टकट उस पर जरूर ध्यान देना, एक दिन खुशी मिलेगी, आज नहीं पर एक दिन जरूर मिलेगी। 150 ये हो गया, व्यास 42 है यानी बताया हुआ है व्यास मतलब डायमीटर, त्रिज्या हो जाएगी 21 और 21। हमें एरिया चाहिए, यहां जो कीमती फॉर्मूला लग रहा है वो pi r square theta upon 360 इसका, क्योंकि सेक्टर का क्षेत्रफल, पाई मतलब बाईस बटा सात, इक्कीस मतलब आर मतलब त्रिज्या, तो इक्कीस गुणे इक्कीस और डेढ़ सौ बटा साठ, तीन सौ साठ, इसको खेलना पड़ेगा यानी सॉल्व करना पड़ेगा। सर कैसे करें? करने से ही होता है। सात से ये तीन बार में गया, जीरो से जीरो काटो, तीन से ये बारह बार में गया, ये पांच बार में गया, ये चार बार में गया, दो से ये दो बार में, दो से ये ग्यारह बार में, बाकी इतनी तो कैलकुलेशन है ही है। ग्यारह गुणे पांच, एक सौ पांच गुणे ग्यारह बटा दो, तो पांच ऐसे रहेगा, फिर पांच ऐसे आ जाएगा, या ऐसा कर लो दो से भागे दे दो, सबसे बढ़िया, बावन पॉइंट पांच गुणे ग्यारह, अब तो कर लोगे, पांच ऐसे, पांच दो सात ऐसे, सात ऐसे और पांच ऐसे।
दशमलव 57.5 इज द राइट आंसर। तो आप डायरेक्ट आंसर निकाल सकते हो और ज्यादा आपके पास समय तो ये मेहनत करो, पर याद रहे ये मेहनत वाली चीज इसलिए आनी चाहिए, मान लो दो ऑप्शंस होते तो ज्ञान धरा का धरा रह जाता, शॉर्टकट वाला, सीधी सी बात है, हम तो सब में बताएंगे। अब कहता है एक वृत्ताकार उद्यान की त्रिज्या या सर्कुलर गार्डन इज इतना, इस वृत्त के आठ चक्कर लगाने में तय की गई कुल दूरी। एक चीज देखो, आठ चक्कर लगाने में तो कहीं ना कहीं टू पाई आर गुणे एन होता है, पाई मतलब ग्यारह का मल्टीपल, तो आठ दो दस ये नहीं होता, ये भी नहीं होता, ये होता है, सीधे टू वन वन टू आंसर हो गया। और आंसर मारने के बाद समय है तो नींद मान लो, और क्या, इक्कीस बारह आंसर। लेकिन मान लो दो ऑप्शंस ऐसे हो जाते तो फिर हमारे साथ खेला हो जाता, तब हमें अपने ज्ञान की जरूरत है, तो अब ज्ञान लेते हैं, सीधी सी बात है। कहता है एक वृत्ताकार उद्यान की त्रिज्या बयालीस है, इस वृत्त के आठ चक्कर लगाती है, तो दो ऐसे, पाई मतलब बाईस बटा सात, त्रिज्या बयालीस। यहां पर हमेशा ध्यान देना, त्रिज्या ये सेंटीमीटर में है और दूरी मीटर में बोली जा रही है, बस ये भी ध्यान देना पड़ेगा। बयालीस और कितने चक्कर मार रहा है, आठ चक्कर मार रहा है, कितने, आठ। इसको कैलकुलेट करो और आंसर निकालो, ठीक है। अच्छा यहां पर देखो थोड़ा सा वही हम सोचे, मालूम है हम क्यों रुक गए, आप लोग नहीं समझ पाए होगे। इंग्लिश में बयालीस मीटर दिया, हिंदी में सेंटीमीटर दिया, इसलिए मैं रुका, क्योंकि भाई सौ से भाग भी तो देना पड़ेगा, दशमलव में कोई था ही नहीं, तो ये बयालीस मीटर में दिया गया, इसीलिए मैं थोड़ा सा रुका हुआ था। भाई हमें तो तुरंत दिखता है, अभ्यास है, दिखता है। सात से ये छह बार में गया, खेल जाओ। आठ छंग अड़तालीस दूना, आठ छंग अड़तालीस दूना छियानवे, और इससे भी दो कर लो, छियानवे दूना, छियानवे दूना एक सौ बानवे गुणे ग्यारह, या तो आप आठ गुणे छह गुणे बाईस गुणे दो करना, जो आएगा फिर वही है, ठीक है। ग्यारह का दो हो गया, नौ दो ग्यारह, एक हासिल, दस एक ग्यारह, two one one two is the right answer. Thirty nine का आंसर बच्चा बच्चा सीख गया, बोलो मगर प्यार से।
फोर्टी नंबर क्वेश्चन, ठीक है, सब में आपको सिखाया जाएगा खतरनाक तरीके। कहता है गोलाकार ट्रैक की आंतरिक और बाहरी त्रिज्या इतनी है, सात मीटर की दर से ट्रैक समतल करने की लागत। सीधी सी बात है, फिर से गोलाकार यानी सर्कुलर बोलना चाहता है, सर्कल में ही, तो सर्कल में पाई का खेला होगा यानी ग्यारह का मल्टीपल। ऑप्शंस देखो, अगर एक है तो वही आंसर, वरना तो मेहनत करेंगे ही करेंगे। वैसे भी ये ग्यारह का मल्टीपल नहीं है, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, ये लग रहा है नहीं, ये भी नहीं है। ओ खेला हो गया, अप्रॉक्स में भी तो नहीं आ रहा। एक सेकेंड, चार दो छह, आठ तीन ग्यारह, पांच दो सात, सात एक आठ, लो यहां खेला हो गया। ये ऑप्शन में कुछ गड़बड़ है। अच्छा सही है भाई, हम ही गलत देख रहे थे। आठ चार बारह, छह दूनी बारह, ये आंसर, यही ग्यारह का सिर्फ मल्टीपल है। कभी कभी ध्यान नहीं, हम चौदह जोड़ लेते हैं, आठ छह चौदह, तो वही हम सोचें। तो आंसर इसका डी हो जाएगा डायरेक्ट से। आंसर क्या हो जाएगा देवता? डी हो जाएगा। बोलो हाँ। जब आंसर डायरेक्ट डी हो जाएगा तो बच्चों को संतुष्टि आंसर डी से नहीं मिली। बोलो बोलो, टेल टेल। अच्छा क्या कमेंट चल नहीं रहे हैं क्या? अच्छा दे रहे हैं बच्चे, हम रिलोड नहीं किए थे। ओहो, एक बच्चा कहता है पवन शर्मा कि सर जी पूरा फुल advance maths आप यूट्यूब में करा देना। मेरे प्यारे दोस्त, यूट्यूब में पूरा advance maths पॉसिबल नहीं है, सीधी सी बात है। प्रकाश अवस्थी ऐप लो, डाउनलोड करो और नाम मात्र के शुल्क में उसको पढ़ लो, ठीक है। सब कुछ पॉसिबल नहीं है क्योंकि नब्बे परसेंट तो फ्री पढ़ा ही रहे, ऐसा तो है नहीं। एक गोलाकार ट्रैक की आंतरिक और बाहरी त्रिज्या इतनी है, ट्रैक है तो बढ़िया से इसको सीखिए। ये ट्रैक है, शॉर्टकट आप जान गए, लॉन्ग कट ही देखेंगे मासूम से दोस्तों। तो बड़े वाले की त्रिज्या उनतीस है और ये त्रिज्या तेईस है। एक गोलाकार ट्रैक की आंतरिक और बाहरी त्रिज्या इतनी है और सात मीटर की दर से ट्रैक समतल करने की लागत। अब एरिया निकालोगे इस ट्रैक का तो पाई ऐसे रहेगा, उनतीस का स्क्वायर माइनस तेईस का स्क्वायर और गुणा सात, उनतीस माइनस तेईस, उनतीस माइनस तेईस जो कि ये समाज छह बोलेगा, और उनतीस प्लस तेईस ये समाज कितना बोलेगा, इक्यावन नहीं बावन बोलेगा।
पाई जो कि बाईस बटा सात होता है और गुणे सात, सात से सात गया, बोलो हाँ, सात से सात गया। अब आपको ये इस चीज का गुणा करना पड़ेगा तभी आंसर आएगा। तो मोटा मोटा चलो, मोटा मोटा छह पंचे तीस, तीन सौ बारह गुणा बाईस। आप मोटा मोटा देखो, तीन में अगर दो का गुणा करोगे तो छह हजार के ऊपर यही वैल्यू है, बाकी आप इंटू कर लेना, ठीक है। तो three one two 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 is the right answer of this question. जितने भी क्वेश्चन होंगे ऑलमोस्ट कोशिश यही होगी, शॉर्टकट बताएंगे और प्यार से समझाएंगे। चलिए चालीस के बाद इकतालीस नंबर, सभी लोग ट्राई कीजिए इस क्वेश्चन को। कहता पॉइंट सिक्स फोर पाई क्षेत्रफल वाली एक गोलाकार डिस्क 1.408 किलोमीटर की लंबाई तक लुढ़कती है। इसके द्वारा लगाए जाने वाले चक्रों की संख्या। खेला है इस क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन में खेला है। अब ये नहीं कि 11 का मल्टीपल ढूंढो, क्यों? क्योंकि यहां चक्कर पूछ लिया गया है। पहले समझो, कई चीजें हैं, एक तो यहां मीटर में है, यहां किलोमीटर में है, ठीक है, कई चीजें खेला है। गोलाकार डिस्क, कोई एक डिस्क है जिसका एरिया होता है पाई आर स्क्वायर बराबर पॉइंट सिक्स फोर पाई, जो कि मीटर स्क्वायर में, पाई से पाई गया, यानी रेडियस जो आएगा वो पॉइंट एट मीटर आएगा। पहली बात तो ये। और टू पाई आर, क्योंकि जो भी घूमेगा वो अपनी परिधि में घूमेगा, तो टू पाई आर चक्कर कितने लगाएगा, तो एन चक्कर लगाएगा। कितना किलोमीटर, 1.408 किलोमीटर है, तो अगर मीटर में देखें तो 1408 मीटर हो जाएगा। दोस्तों अब यहां सॉल्व करो, दो मतलब दो ही होगा, पाई मतलब बाईस बटा सात होगा, त्रिज्या पॉइंट एट ऐसे लिखो, एन ऐसे लिखो, 1408, दशमलव हटाओ, नीचे 10 लाओ। अब थोड़ा बहुत काटो पेशेंस के साथ, 11 से दो बार, 11 से जाएगा, 11 एक कम 11, फिर 30 हुआ, 22 और 8, 128 बार। फिर कहीं ना कहीं देखो 8 दूनी 16 से 128 जाता है, 16 से 128 जाता है, वैसे 32 से भी जाता है, 32 चौका 128। तो कुछ नहीं करना, अब ये करना है कि 4 गुणे सात गुणे दस यानी 280। The right answer of this question, question number 41, 280 आएगा। क्वेश्चन नंबर 41 का जो सही आंसर आएगा वह 240 आएगा। बोलो मेरे प्यारे दोस्तों।
हर चीज को वेल मैनर प्रॉपर तरीके से सीखिए, एक दिन आपको खुशी मिलेगी। ठीक है, advance maths को बड़े आराम से पढ़िए, धैर्यपूर्वक थ्योरी के साथ पढ़िए। 41 के बाद 42 बहुत फेमस क्वेश्चन है एग्जाम का, और कुछ नहीं है अपने लिए, क्या है, हलवा है। सर ऐसा कैसे बोल दिया, वाई दिस कोलावरी हलवा क्यों? अरे पढ़ा दिया, आप थ्योरी भी देखो जो आज भी बताइए उससे देखो ना, थ्योरी से देखिए। आपको प्रचंड ज्ञान क्या दिया था? ये ज्ञान दिया था कि अगर त्रिज्या 7 है तो उसकी परिधि 44 होगी और एरिया 154 होगा। अगर त्रिज्या 14 है तो उसकी परिधि 88 होगी और एरिया 616 होगा। क्या होगा एरिया? 616 होगा। पहले बोलो हाँ सर, ये बात तो बिल्कुल हकीकत है, आपने बताया है। तो ये जो क्वेश्चन अब आपके सामने आ रहा है इसे आप ओरल कर सकते हैं। सर कैसे? वृत्त का क्षेत्रफल और परिधि ज्ञात कीजिए। अब त्रिज्या क्या है? 14 है, और जब त्रिज्या 14 है तो परिमाप 88 होगा और एरिया, एरिया 616। मुद्दा खत्म, जिसमें ये चीज दिख जाए वही आंसर। परिमाप 88, एरिया 616। अब दो ऑप्शन दिख रहे हैं, नहीं एक ही ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर डी 616 और 88 is the right answer of this question. ठोको लाइक। फिर भी हम यहां लिख देते हैं त्रिज्या सरकमफेरेंस 2 पाई आर जिसे परिधि बोलते हैं और एरिया पाई आर स्क्वायर। हमेशा याद रखना अगर त्रिज्या 7 है तो परिमाप 44 होगा, एरिया 154 होगा। अगर त्रिज्या में हम x का गुणा करें तो परिमाप में भी x का गुणा होगा और एरिया में x स्क्वायर का गुणा होगा। अगर त्रिज्या 7 से हम 14 करें तो परिमाप जस्ट डबल 88 होगा और एरिया 4 गुना यानी 616 होगा। इसे तैयार करें, भविष्य में भी काम आएगा। आप कोई भी एग्जाम दो सब में काम आता है। ठोको ठोको लाइक। अब ये क्वेश्चन है, थोड़ा सा लेवल बच्चों को डर डराने वाला है, पर नहीं, अगर आप मोहब्बत से और प्यार से इस क्वेश्चन को सीखते हैं तो ये क्वेश्चन बिल्कुल आसान है। ये डिपेंड करेगा आप इस क्वेश्चन से कितना प्यार करते हैं, असली बात ये। चलिए छोटी-छोटी चीजों को भर के बताते हैं, छोटी-छोटी चीजों को। पहली बात तो ये देखो, दी गई आकृति में PQR एक वृत्ताखंड है जिसकी त्रिज्या 7 है, यानी ये जो रेडियस आप देख रहे हो वो 7 है according to the question. I hope ये चीज आपको बिल्कुल समझ में आ रही होगी, बोलो हाँ।
एक चीज समझो, अब यहां से ऐसे ये बना लिया ऐसे, तो ये बच्चा होता है परपेंडिकुलर यानी लंबवत, और त्रिज्या देखी जाए तो त्रिज्या तो ऐसे, तो ये जो ब्लू कलर गया है ये भी तो पूरा सात होगा, और अगर अंदर वाले सर्कल की त्रिज्या तो आर आर आर, तो ये भी ये चीज आर होगी, और नीचे भी जो नीचे है तो ये एक स्क्वायर बन जाएगा वर्क, तो ये चीज आर रूट टू हो जाएगी। पहले बोलो हाँ सर ये तो बिल्कुल सही बोल गए आप, पहली बार आपने सही कैसे बोल दिया, ये नहीं क्या तो सर बोल गए आप सही। बस जहां ये चीज मासूम से बच्चे जान गए कि ये त्रिज्या आर, ये आर, ये आर, ये आर रूट टू, तो बच्चा ये जो लाइन दिख रही है ये लाइन, इसकी वैल्यू देखो ये सात के बराबर ही होगी, और आर रूट टू आर बराबर सात के, बस हो गया। अब फर्जी क्वेश्चन, अब कोई कह दे ये क्वेश्चन टफ है, वो स्वयं बच्चा जिम्मेदार है। आर कॉमन ले लो, ये समाज में रूट टू प्लस वन बराबर सात आया, ये उत्तर भेज दोगे तो निगेटिव हो जाएगा, सात root two minus one. Sir ऐसा कैसे? दोस्तों अब यहां पर अपने मन से रूट टू माइनस वन का इधर, रूट टू माइनस वन का उधर गुणा करोगे तो ये a minus b a plus b तो वन ही हो जाएगा, यानी r बराबर seven root two minus one आया। बोलो बोलो, टेल टेल, कहता what is the area of the circle. त्रिज्या निकाल ली, अब एरिया का है, सब मोह माया है। एरिया होता है पाई आर स्क्वायर, पाई मतलब बाईस बटा सात, आर तो सात का स्क्वायर तो सात गुणे सात, अब अंदर वाले का होल स्क्वायर करो, अरे मेरे देवता समझ रहे हो ना, रूट टू का स्क्वायर दो, एक का स्क्वायर एक, थ्री रूट टू हो, सॉरी टू रूट टू, सात से सात कटा, बाईस सत्ते एक सौ चौवन होता है, नहीं मालूम तो स्वयं जिम्मेदार। Three minus two root two गुणा करो मगर प्यार से गुणा कर दो, बाईस तीना हो जाएगा चार सौ बासठ, बाईस दूना तीन सौ आठ रूट टू। थ्योरी में ये सब क्वेश्चन सारे जहरीले क्वेश्चन कराए गए हैं। मेंस का हर एक क्वेश्चन थ्योरी में आपको मिल जाएगा, MENSURATION 2D में ही थ्योरी में, और हो सकता है ये सिर्फ राइट एंगल ट्रायंगल में पढ़ा दिया हो, ऐसा भी है, क्योंकि थ्योरी में हम उसी हिसाब से पढ़ाया जैसे मुझे वाजिब लगा है, ठीक है, क्योंकि छह घंटा राइट एंगल ट्रायंगल पढ़ाया तो क्या हवन कराया। थ्योरी देखिए, I hope you guys understand the right answer of this one. एक बच्चा कह रहा है advance maths पढ़ाइए चैप्टर बाय चैप्टर, ये हवन करा रहे हैं, ये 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 advance maths नहीं, ये हिंदी पढ़ा रहे हैं और चैप्टर बाय चैप्टर पढ़ा रहे हैं हिंदी। अरे देवता, डाउनलोड प्रकाश अवस्थी ऐप और प्यार से पढ़ लो। दो वृत्तों की त्रिज्याओं का योग 91 है और उनके क्षेत्रफल के मध्य का अंतर 202 है, तो बड़े वृत्त की त्रिज्या ज्ञात कीजिए।
दो वृत्तों की त्रिज्याओं का योग 91 है, ठीक है, तथा उनके क्षेत्रफलों के मध्य का अंतर 202 है। तो बड़े वृत्त का, अब यहां पर हम डायग्राम नहीं बनाएंगे क्योंकि दो वृत्तों की त्रिज्या बोली गई है, यानी R1 plus R2 बराबर 91 हमें दिया गया, और उनके क्षेत्रफलों के मध्य का अंतर तो pi R1 square pi R2 square जो कि 2002 है। बड़े वृत्त की त्रिज्या तो R1 ही निकालना है, बस रख दो मेरे भाई। पाई मतलब बाईस बटा सात होता है, ऐसा ये समाज कहेगा। R1 का स्क्वायर R2 का स्क्वायर, तो R1 minus R2 R1 plus R2 2002 के हो गया। दोस्तों अब यहां थोड़ा सा कट्टा पिट्टा कर लूं, थोड़ा सा काटना पड़ेगा, बिन काटे कुछ नहीं होगा। 11 से ये दो बार में गया, 11 से काटो, 11 एक कम 11, अब ये 90 हुआ, 88 और 2, 2 से काटो तो कहीं ना कहीं 2 से जब ये काट रहे होगे 91 आएगा, और R1 plus R2 की वैल्यू भी 91, तो 91 से 91 गया, यानी R1 minus R2 बराबर आ गया 7, और R1 plus R2 बराबर हमें दिया गया है 91। बस जोड़ लो, R1 चाहिए सत्ता इक्यानवे और सात अट्ठानवे का आधा उनचास, तो बड़े की त्रिज्या 49 आएगी। तो प्यार से सीखिए, हर चीज सीखिए और धीरे धीरे सीखिए। हमको बड़े की त्रिज्या निकालनी थी, उनचास इज द राइट आंसर. बोलो बोलो, टेल टेल। तो धीरे धीरे पढ़ते रहिए और हर चीज को सीखते रहिए, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 44 के बाद क्वेश्चन नंबर 45 कहता है एक वृत्ताकार चादर से 42 सेंटीमीटर लंबी तथा 14 सेंटीमीटर चौड़ी एक आयताकार चादर काटी गई। वृत्ताकार चादर का क्षेत्रफल कम से कम क्या होगा? बहुत प्यार से इस क्वेश्चन को समझना, अन्यथा स्वयं जिम्मेदार हो। एक वृत्ताकार चादर, देखिए कुछ लोग कमेंट में चैटिंग करते रहते हैं, सब बाद में किया करो, पहले पढ़ लिया करो, ठीक है, समझे कि नहीं समझे? पहले पढ़ो फिर फर्जी की बातें करो। एक वृत्ताकार चादर से 42 सेंटीमीटर लंबी और 14 सेंटीमीटर चौड़ी एक आयताकार चादर काटी गई। कहता है वृत्ताकार चादर का क्षेत्रफल कम से कम क्या होगा, ये चाहता है क्षेत्रफल। तो जो चादर काटा गया है वो हमें बताना है। तो जो चादर कट रही है बच्चा, वो आयताकार चादर काटी गई है। तो आयताकार चादर कहीं ना कहीं कुछ ऐसी होगी जो कि इसी वृत्ताकार से काटी गई।
ठीक है, और जिसकी लंबाई हमको दी गई है 42 और चौड़ाई हमें दी गई है 14। त्रिज्या निकाल लो, सारा खेला हो जाएगा। अब त्रिज्या कैसे निकालें बच्चा? ऐसी जो इस व्हाइट लाइन की वैल्यू होगी उसकी आधी त्रिज्या होगी। अब ये 14 42, तो कहीं ना कहीं अंडर रूट में 42 का स्क्वायर और 14 का स्क्वायर। अब बच्चा घबरा गया, अरे थोड़ा सा कॉमन सेंस देखो, अगर मैं 14 का स्क्वायर कॉमन ले लूं तो ये 3 का स्क्वायर प्लस 1 बचेगा कि नहीं बचेगा? आप खुद ही देखो, 14 का स्क्वायर कॉमन ले लिया तो अब 42 क्या, 14 तिहाई बयालीस, तो 3 का स्क्वायर, 14 बाहर आएगा, यानी 14 रूट टेन, ये हमारा टू are के बराबर, तो आर बराबर हो जाएगा सेवन रूट टेन। तो जो ये वृत्त है, जो ये वृत्त है उसकी त्रिज्या सेवन रूट टेन आ गई। अब हमसे कहता है प्रभु क्षेत्रफल बता दो, तो हम वो जानते हैं बाईस बटा सात त्रिज्या का स्क्वायर यानी सात रूट टेन और सात रूट टेन, हम वो तो जानते हैं। सात से सात गया, बाईस सत्ते एक सौ चौवन हुआ और इन दोनों का गुणा तो दस हुआ, पंद्रह सौ चालीस आंसर। इसका आंसर पंद्रह सौ चालीस हो जाएगा। यहां आपका ज्ञान लगेगा। अब कुछ बच्चे कहेंगे सर हम तो बिना ज्ञान के कर लेंगे, तो इसमें गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि थोड़ी देर पहले हमने कई क्वेश्चनों में आपको बताया कि पाई का मल्टीपल देख लो, क्योंकि एरिया और पाई का मल्टीपल यानी ग्यारह का मल्टीपल देखो। लेकिन इसमें भी हमने बताया था कि अगर दो ऑप्शंस अगर सेम हो जाएं तो मासूम से बच्चों आपको प्रोसेस आना चाहिए। अब देखो यहां ग्यारह का मल्टीपल ये भी है, ये भी है, ये भी है, तो आपके साथ खेला हो जाएगा। इसलिए यहां पर आपको कॉन्सेप्ट आएगा तभी आंसर आएगा। समझ रहे हो ना? बोलो बोलो, टेल टेल। चलिए, I hope you guys understand. एक बच्चा लिख रहा है पेड कोर्स है ऐप में, बिल्कुल नाम मात्र का शुल्क है, उसमें किडनी इडनी बेचने की जरूरत नहीं है। कोई ढाई सौ रुपए का, कोई थ्री नाइनटी नाइन का है, नाम मात्र का, ठीक है, समझ गए। एक पिज्जा का जो रेट होता है उतने का ही कोर्स है, जो कि डेढ़ साल वैलिडिटी, दो साल वैलिडिटी ऐसे में, समझ गए। और वेल मैनर है, सबसे बड़ी बात थ्योरी के साथ। कहता है जैसा कि आकृति में दर्शाया गया है कि ए बी सी डी तीन वृत्तों के केंद्र से गुजरती है, ए बी दो है, सी डी एक है। यदि मध्य वृत्त का क्षेत्रफल शेष दोनों वृत्तों के क्षेत्रफल का औसत है तो बी सी की लंबाई। देखिए खेल गया, खेल इसलिए गया क्योंकि ऐसे क्वेश्चनों में हमें सावधानी रखनी पड़ेगी। हमें ये डंडी की लंबाई चाहिए, ई बी सी की लंबाई चाहिए। अब यहां पर आपका ज्ञान काम आएगा, फर्जी ज्ञान नहीं आएगा। ये नए क्वेश्चन थे जब दो हज़ार सत्रह मेंस में आए थे, फरवरी अठारह में, समझ गए, दो हज़ार सत्रह मेंस का अठारह में हुआ था, तब ये अच्छे क्वेश्चन थे। तब से लोग जहरीले क्वेश्चन पढ़ाते हैं। ये दो है।
तो ये एक एक हो गई त्रिज्या, कोई दिक्कत नहीं। इसको आप x मान लो क्योंकि BC हमें नहीं मालूम, CD हमको मालूम है, CD एक सेंटीमीटर, CD एक सेंटीमीटर। अब जो नेक्स्ट लाइन है उसी मेन लाइन वही है। कहता है यदि मध्य वृत्त का क्षेत्रफल यानी बी वाले का जो क्षेत्रफल है शेष दो वृत्तों के क्षेत्रफल का औसत है। पहले समझो बी वाले का क्षेत्रफल कैसे आएगा, तो बी वाले की त्रिज्या पहले समझो, ए की त्रिज्या एक आएगी, बोलो हाँ, ए वाले की ए आएगी, बी वाले की त्रिज्या x और ये दो, x plus two का आधा, बी वाले की त्रिज्या x plus two का आधा होगा, सी वाले की त्रिज्या तीन प्लस एक्स बाई टू होगा, ये सी की त्रिज्या होगी। अगर ये बात किसी को नहीं समझ में आती तो ये डायामीटर होता है, दोनों का योग डिवाइड बाय दो, यहां तक की डायामीटर तो x plus two divide by दो, समझ गए? नहीं आता तो फिर कष्ट है जीवन में। चलो भाई खेला जाए। बी का क्षेत्रफल, यदि मध्य वृत्त का क्षेत्रफल, भाषा पढ़िए, मध्य वृत्त का क्षेत्रफल शेष दो वृत्तों के क्षेत्रफल का औसत है, यानी बी का जो क्षेत्रफल आएगा पाई x plus two का होल स्क्वायर और नीचे त्रिज्या मतलब दो का स्क्वायर दो ही होगा, और फिर इधर गए ए का क्षेत्रफल तो त्रिज्या तो एक ही है, पाई वन का स्क्वायर होगा, इसमें तो कुछ नहीं कर सकते। और बीसी की आ, आ, ए, सी वाले का क्षेत्रफल आएगा तो पाई ऐसे थ्री एक्स का होल स्क्वायर अपॉन दो का स्क्वायर चार डिवाइड बाय टू, क्योंकि हमसे औसत की बात कही है, हमसे किसकी बात कही है, औसत की बात कही है। बोलो मगर प्यार से। अब हमारे साथ क्या होगा, खेला होगा, जी हां, क्योंकि कैलकुलेशन पाई पाई से काट दीजिए पहली बात, ऊपर होल स्क्वायर खोलिए मगर प्यार से, एक्स स्क्वायर दो का स्क्वायर चार प्लस टू एक्स यानी फोर एक्स आएगा, नीचे चार ऐसे ही रहेगा। यहां चार का आप चाहो तो एलसीएम लेते हुए चलो, चार ऐसे, थ्री का स्क्वायर नौ प्लस एक्स स्क्वायर तीन दूनी सिक्स एक्स स्क्वायर, और ये चार दूना आठ हो गया, चार से ये दो बार में जाएगा, दो का गुणा कर लो यानी टू एक्स स्क्वायर प्लस चार दूना आठ, तो यहां ये सिक्स एक्स है, ठीक है, चार दूना आठ, आठ x, x square plus six x plus तेरह, कुछ कट नहीं रहा है, इधर ले आओ, एक्स स्क्वायर ऐसे, आठ एक्स से छह एक्स गया तो समाज टू एक्स बोलेगा, आठ में से तेरह गया तो माइनस का पांच बोलेगा जो कि जीरो आएगा। तो एक्स स्क्वायर ऐसे आएगा, आठ में छह तो टू एक्स आएगा, आठ में तेरह जाएगा तो माइनस का पांच ये आएगा। प्यारे दोस्तों अब यहां क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो गई, द्विघात समीकरण लगेगा, कौन सा, सॉरी क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो गई, श्रीधराचार्य जी वाला फॉर्मूला लगेगा। धराचार्य जी ने फॉर्मूला दिया था क्या, x बराबर माइनस का b, तो माइनस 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 का b तो ये होगा, तो minus minus plus two plus minus b square यानी दो का स्क्वायर चार, फोर ए तो फोर ए, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा अपॉन टू ए। तो ये तो ये वैल्यू जो हो गई बच्चा, दो से भाग दोगे तो ये वन हो गया, प्लस माइनस चौबीस, चौबीस को ये समाज, चौबीस को ये समाज, छह चौ को चौबीस, चौबीस को ये समाज क्या बोलता है, चौबीस को चौबीस ही बोलेगा। टू रूट सिक्स, दो से भाग दोगे तो ये रूट सिक्स आएगा, वरना one plus minus root six आएगा। तो one plus minus root six देखोगे तो ये आंसर आएगा, क्योंकि रूट सिक्स प्लस माइनस में है, वन नहीं है, तो आंसर इसका बी आएगा जो कि आपके सामने। कुछ दया गड़बड़ है, कुछ तो गड़बड़ है। ओहो, यहां एट एक्स है, यहां सिक्स एक्स है, थोड़ा सा गड़बड़ हो गया, मैं समझ भी रहा था। ये प्लस ये माइनस हो जाएगा, प्लस माइनस ये, तो ये वन निगेटिव में है, ठीक है। तो आंसर आएगा रूट सिक्स माइनस वन। समझ गए? अरे मेरे देवता कोई तो बोला करो, जगह कम थी तो उसी हिसाब से दिमाग लगाने में ही चला गया। आठ एक्स में से छह एक्स जाएगा टू एक्स, आठ में से तेरह तो माइनस पांच। जो श्रीधराचार्य जी का फॉर्मूला होता है, जिनको नहीं याद है तो याद कर लें, माइनस का b plus minus b square minus four a c upon two a, ये होता है। समझदार हो, प्यार से सीख लो, ठीक है। तो रूट के अंदर six minus one is the right answer of this question. CGL mains का क्वेश्चन है, बोलो हाँ। चलिए चलिए एक बच्चा, चलिए कुछ बच्चे आपस में लड़े जा रहे हैं।
ठीक है, चलो कोई बात नहीं, प्यार से पढ़िए। देखिए हमेशा याद रखिए जीवन में दो चार मोह माया वाले लोग होते हैं, वो आपको हमेशा भटकाएंगे, यही चीज है यूट्यूब के इतिहास में, ठीक है, समझ गए, प्यार से पढ़ो। हाँ, कुछ बच्चों को ये क्वेश्चन नहीं समझ में आया, वो डरे नहीं, इसको मैं रिपीट कर देता हूं बहुत प्यार से, डरना नहीं है, सीखना है। मैं यहां रिपीट कर देता हूं जिससे आप एक बार में सीख जाएं, और किसी के कमेंट पे कोई टेंशन मत लिया करो, ये सब मोह माया है, यही तो जीवन है, समझे नहीं। अरे कुछ ऑफिसर बनेंगे तो कुछ वहां चाय पिलाने वाले भी तो बनेंगे, ऐसा तो है नहीं कि वो नहीं बनेंगे, वो भी तो इंसान ही है, ठीक है। तो उनकी मानसिकता उसी हिसाब से रहती है। तो जो मेहनत करेगा, टाइम पास नहीं करेगा, वही सिलेक्शन पाएगा। कुछ को खराब लगा होगा, अच्छी बात है, जो सत्य है उसको सुनना चाहिए। चलिए अब समझो इस क्वेश्चन को फिर से वंस अगेन। देखो बच्चा, ये लाइन ऐसे गई है, ये ग्रीन वाला जिस इसे हम ए सर्कल बोल रहे हैं, इसको बी बोल रहे हैं और इसे सी बोल रहे हैं। मैं पूरा बना दे रहा हूं। तो ये वन होगा, ये वन होगा। पहले बोलो हाँ, ये चीज हमें निकालना है, इसी को समाज कह रहा है कि बीसी निकालो, ठीक है, ये हमें चाहिए, तो इसको हमने एक्स माना और इसके बाद की वैल्यू हमें वन दी गई है, ये चीज हमें वन दी गई है। अब मेरी बात को समझो, जो सबसे पहला वाला है उसकी त्रिज्या, ए वाले की त्रिज्या तो वो एक हो जाएगी। अगर बी वाले सर्कल की बात करें तो बी वाला सर्कल जो ऑरेंज में है तो x two x, x plus two उसका आधा यानी x plus two by two हो जाएगा। और सी वाले सर्कल की हम अगर बात करें तो पूरा हमारा एज ए डायामीटर है तो x one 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 तो x प्लस थ्री होगा, डिवाइड बाय टू कर दोगे, x plus three by two, ये त्रिज्याएं हो जाएंगी। पहले बोलो हाँ दोस्तों, ये चीज बोलिए हाँ। अब एक बात को समझो, हमसे कहता है जो मिड वाला सर्कल का एरिया यानी बी वाले का जो एरिया है वो ए के एरिया और सी के एरिया का योग का आधा है, ऐसा बोल रहा है। अब बी वाले का एरिया तो पाई ऐसे रखोगे और इसकी त्रिज्या अभी आपने निकाली तो x plus two by two हो जाएगा, इसका होल स्क्वायर।
ए का एरिया जो कि पाई वन का स्क्वायर होगा, सी का एरिया त्रिज्या ये है तो पाई एक्स प्लस थ्री का होल स्क्वायर और यानी दो का स्क्वायर चार और इसका आधा, क्योंकि औसत बोला गया। अब इस चीज को आप सॉल्व कर लेना, ये जो कैलकुलेशन की है वो सॉल्व कर लेना। इक्वेशन आएगा x square plus two x minus पांच। जब इसको सॉल्व करोगे तो x square plus two x minus पांच बराबर जीरो इक्वेशन आएगा। अब यहां पर आपको श्रीधराचार्य जी वाला फॉर्मूला माइनस का दो प्लस माइनस दो का स्क्वायर चार प्लस ये वन होगा और फोर एसी होता है तो वन इंटू फाइव, ये शायद पांच है, एक सेकेंड, हाँ ठीक है पांच ही है। अब बाई टू हो गया। मासूम से दोस्तों दो से भाग दोगे तो माइनस वन, ये टू रूट सिक्स होगा, दो से भाग दोगे तो ये रूट सिक्स होगा। तो अब आंसर समझ गए होंगे, इसका answer root six minus one via options लिया गया है। तो रिपीट कर दिया है, प्यार से पढ़ो, हर चीज को सीखो, ठीक है। चलिए, तो ये क्वेश्चन हमने दोबारा बता दिया। देखिए अच्छे क्वेश्चन में समय लगता है, जब आप थ्योरी की क्लास देखोगे तो वहां हमने इसमें बहुत ज्यादा समय लिया हुआ है, यहां हम प्रैक्टिस करा रहे हैं तेजी से, ये याद रखना। अब ये मेंस का क्वेश्चन है, कोई टाइम पास नहीं है, ठीक है। इसीलिए यूट्यूब में कोई टीचर नहीं पढ़ाता ऐसे क्वेश्चनों को, क्योंकि इसमें कोई काला जादू नहीं दिखा सकता। बता दो कौन सा काला जादू दिखा दे टीचर, बोलो बोलो, ये भी तो मैटर है, समझे नहीं। यूट्यूब में इजी क्वेश्चन दिखाए जाते हैं जिससे बच्चा खुश रहे और कुछ नहीं। चलिए, ये भी एक कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, थ्योरी में पढ़ाया गया है, यहां पर भी बताएंगे और बड़े प्यार से इसको सीखना है। ये भी 2017 मेंस का ही क्वेश्चन है, प्यार से सीखेंगे। देखिए इसमें क्या होता है, A is equal to B, B is equal to C। Sir ये कैसे? कोई ऑप्शंस नहीं मैच कर रहा, नो ऑप्शंस करेक्ट, कोई विकल्प सही नहीं है, यानी D is the right answer. कैसे? अभी सब समझ में आ जाएगा, आप बस पेशेंस रखना इस क्वेश्चन में। तो इसकी भाषा पढ़ लेते हैं फिर अलग से बता देते हैं। कहता है एक सेंटीमीटर भुजा वाले वर्ग में सबसे बड़ा वृत्त यानी एक बनेगा, एक सेंटीमीटर भुजा वाले में चार समरूप वृत्त बनना है, एक सेंटीमीटर भुजा वाले में नौ समरूप बनना है और एक सेंटीमीटर वाले में सोलह समरूप बनना है। तो उनके जो एरिया है वो उनका योग क्या होगा, सबसे बड़ा कौन होगा? हम आपको बता दें वो सारे बराबर होते हैं, सारे बराबर होंगे। आपको ये चीज दिखा देते हैं बहुत प्यार से।
बस इतने बड़े वाले में सब बना देंगे। हाँ, इसमें डायग्राम नहीं दिया गया है, शायद पेपर में दिया भी गया था डायग्राम, नहीं दिया गया, कोई बात नहीं, हम तब भी बना देंगे। थोड़ा सा सर्कल बना के दिखाएंगे, थोड़ा अच्छा लगेगा, बाकी जैसा आपको देखो। ये सर्कल कहीं फिट नहीं बैठेंगे तो इसलिए ऐसे बना देते हैं, अपने सर्कल खुद के चलेंगे। ये त्रिज्या एक है तो इस सर्कल की त्रिज्या जो आएगी, जो छुटकू सर्कल है उसकी त्रिज्या आएगी एक बटा दो। समझ गए, क्योंकि इसका आधा। अभी समझो, अब इसमें चार सर्कल बोल रहा है कि दूसरी कंडीशन में चार सर्कल बनना है, ये चारों समान होंगे, आपको भले ना लगे पर चारों समान होंगे। अब इनकी त्रिज्याएं क्या होंगी भाई, ये वन होगा, ये वन होगा। अब इनकी त्रिज्या जो हो जाएगी, ये जो डंडी है आपको तोड़ के दिखा दे रहे हैं, एक बटा चार, एक बटा चार, एक बटा चार, एक बटा चार। सर क्यों? क्योंकि एक बटा चार को चार बार जोड़ोगे तो एक आता है। इसमें छह सर, इसमें बोला है कितने बन रहे हैं, नौ बन रहे हैं, नौ। सारे बताएंगे और सभी का एरिया बराबर आएगा, तो सीधे याद भी करना है, तभी आप समाज से अलग होगे। अब इसमें क्या आएगा, तो देखो ये एक है, अब ये छह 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 करके टूटेगा। कैसे, एक देखो आर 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 आर, ये छह बार होगा, तो ये एक बटा छह, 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 इन सबका योग करोगे तो एक आएगा। यानी यहां पर छुटकू की त्रिज्या एक बटा चार होगी, यहां छुटकू की त्रिज्या एक बटा छह होगी और यहां बटकू की त्रिज्या एक बटा दो होगी। अब यहां ऐसे ही सोलह बनेंगे, कितने बनेंगे, सोलह। तो चार हम बना रहे हैं, बस उसी से बता दे रहे हैं। तो ये आर आर करके आठ आर बराबर वन के, तो इनकी जो त्रिज्या आएगी वो आर बराबर वन बाई एट आएगी। अब समझो क्वेश्चन ये अच्छे लेवल के होते हैं, इनमें टाइम पास नहीं कर पाएंगे। अब एरिया इसका क्या होगा, पाई एक बटा दो का स्क्वायर, यानी ये समाज पाई पाई बाई फोर एरिया बोलेगा। ये एक सर्कल का। अब इसके अंदर चार सर्कल है तो चार पाई ऐसे, बट एक बटा चार का स्क्वायर होगा, तो इन चारों का एरिया, तो चार, ये एक बटा चार का स्क्वायर तो सोलह हो गया, आप चार से कटेगा, ये भी पाई बाई फोर ही होगा।
सिमिलरली यहां पर भी क्या होगा, नौ सर्कल है तो नौ पाई ऐसे एक बटा छह का स्क्वायर होगा, तो ये छत्तीस नौ से जाएगा तो फिर से ये पाई बाई फोर आएगा। सिमिलरली यहां सोलह सर्कल बनेंगे, चार बनाए हैं सोलह बनेंगे, पाई एक बटा आठ का स्क्वायर, तो चौसठ में सोलह तो ये भी पाई बाई फोर। यानी इन चारों कंडीशन में सभी का एरिया समान आएगा जो कि पाई बाई फोर आएगा। आप कह दो सर इसको हम रट लेंगे, ये कर लेंगे, वो कर लेंगे, उससे कोई फायदा नहीं। याद रहे कॉन्सेप्ट is the power. तो इस क्वेश्चन का आंसर सभी चारों केसेस में pi by four, pi by four, pi by four आएगा। यानी इसका फंडे को तैयार करो, D is the right answer, no option is correct, कोई विकल्प सही नहीं है, क्योंकि चारों पोर्शन के एरिया, जो एरिया ए का होगा वही बी का होगा, वही सी का होगा, वही डी का, जो उनके अंदर सर्कल बनना है, ए में एक, इसमें चार, इसमें नौ, इसमें सोलह, तो सभी का एरिया क्या होगा, बराबर होगा। बढ़िया क्वेश्चन, ठीक है, बढ़िया क्वेश्चन है। जब आप थ्योरी में पढ़ोगे इस क्वेश्चन को तो इसकी खूब सारी वैरायटी बताई गई है, ठीक है। साथ ही साथ थ्योरी में हमने इसको पहले जनरल मेथड से भी प्रूव किया है, इसका एक फॉर्मूला बना के दिया है समाज को, वो हम नहीं बताएंगे यहां पर, ठीक है, क्योंकि फिर एक घंटा, क्योंकि थ्योरी में इसको हमने एक घंटे के आसपास पढ़ाया है इसी क्वेश्चन को, यहां हमें दस मिनट के अंदर खत्म करना है, समझ। तो ये क्वेश्चन काफी अच्छे आए थे दो हज़ार सत्रह मेंस में, भविष्य में भी आएंगे। अभी तो ऐसा है, ऐसा भी क्वेश्चन आया था, काफी जहरीले क्वेश्चन आए थे, ठीक है, ऐसा भी क्वेश्चन आया था, तो वो सब आप सीख जाओगे। हम इसको वेल मैनर आपको समझाते हैं, बहुत प्यार समझाएंगे और एक बार में समझ में आ जाएगा, टफ नहीं है। आपको बहुत जल्दी आंसर चाहिए तो पहले हम वही बता देते हैं। छायांकित भाग का क्षेत्रफल जो कि पाई आर स्क्वायर होगा, पाई जो कि ग्यारह का मल्टीपल, ऑप्शन में चले जाओ, छह चार दस चार चौदह, चौदह में से पांच गया, ग्यारह का मल्टीपल नहीं, आठ छह चौदह, चार अठारह, अठारह में चार ये भी नहीं है, दो दूना चार और तीन सात, आठ दूनी सोलह, सोलह में सात गया ये भी नहीं, यानी D is the right answer. अगर आपको ज्यादा जल्दी है तो इसका आंसर डी है, सेकंडों में पेपर में हो जाता है, और जिन्होंने किया होगा एग्जाम में वो ऐसे ही किया होगा, पर सॉल्यूशन भी तो आना चाहिए। तो इसके बहुत सी वैरायटी ऐप में सर्कल में बताया हुआ है, वहां से आप सीख सकते हैं। बाकी इसको हम प्रॉपर सिखाएंगे, डरना नहीं, ये सिखाएंगे। देखो बड़े आराम से समझो, ए बी की लंबाई छप्पन है, A E F F G G B सारे बराबर है, तो ये जो त्रिज्याएं देखिए ये सारे बराबर है, पहले समझो, तो R R R R R R, तो ये टोटल आठ आर बराबर छप्पन, तो आठ सत्ते छप्पन, यानी ये सब सात सात हो जाएंगे।
सेवन सेवन इनकी वैल्यू हो जाएगी। बड़े प्यार से बताएंगे पूरा वेल मैनर। और छुटकू करते हैं। अब आते हैं ग्रीन कलर में, समझो यहां खेला है, बस हल्का सा खेला है, ज्यादा नहीं, बहुत आसान क्वेश्चन है। ये लाइन खींच दी और ये ऐसे मिला दी, इसे सेंटर बोल दिया। सभी कहेंगे ये त्रिज्या आर होगी, सीधी सी बात यही निकालना है, और इसे ऐसे मिला दिया। बस जिसने ये चीज समझ लिया समझो क्वेश्चन फर्जी। सर क्या एक चीज समझो मोटा मोटा कि अगर ये सेमी सर्कल है और ये चीज, तो यहां से देखो ये 28 है और ये 28 है, तो ये भी 28 होगा। पहली बात तो ये, यानी ये चीज सारे समाज के सामने आ गई वैल्यू कि यहां से लेकर यहां तक जो होगा वो 28 होगा। पहली बात तो ये आई। दूसरी बात समाज में क्या आएगी वो अभी समझो। तो ये पूरा का पूरा 28 होगा, ये आर, तो ये जो वैल्यू होगी वो 28 माइनस are होगी। क्यों? क्योंकि ऊपर आर है, यहां तक आर है, तो नीचे 28 माइनस are. ये पहला पॉइंट हुआ। फिर देखो ये त्रिज्या 7 है और ये आर है, बस जिसने समझ लिया वो बादशाह। अब क्वेश्चन फर्जी है। सर फर्जी कैसे? बस इसी चीज को हम यहां बना दे रहे हैं, बस हो गया और क्या। ये एक राइट एंगल ट्रायंगल बन गया, नीचे 7 है, ये 7 प्लस are आ जाएगा, ये 28 माइनस are आ जाएगा। बस पाइथागोरस लगा डाला, लाइव झिंगा लाला, त्रिज्या निकाल के एरिया। अब त्रिज्या कैसे? पाइथागोरस, तो 7 प्लस are का होल स्क्वायर बराबर 7 का स्क्वायर प्लस 28 माइनस are का होल स्क्वायर। 7 का स्क्वायर 49, आर का स्क्वायर are, 7 दूनी 14 आर, पहले बोलो हाँ, 7 का स्क्वायर 49, 28 का स्क्वायर होता है कितना? 784 प्लस आर स्क्वायर, 28 दूना 56 आर। बहुत प्यार से समझना, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर गया, ये 56 आर इधर जाएगा तो ये 70 आर हो गया, 49 से 49 कट गया, बराबर 784 के। आर बराबर 7 से भाग दे दो एक बार में, बारह सत्ते एक सौ बारह बटा दस, यानी ये समाज छप्पन, हाँ ये रखो एक सौ बारह बटा दस ही रखो, एक सौ बारह बटा दस आ गया, ये इसकी त्रिज्या आ गई। अब हमें एरिया चाहिए, तो एरिया आप कैलकुलेट कर लेना, कोई बड़ी बात नहीं है। पाई जो कि बाईस बटा सात, त्रिज्या आपको मालूम चल गई एक सौ बारह बटा दस, एक सौ बारह बटा दस। इसको घर में बैठ के सॉल्व करना तो तीन सौ चौरानवे।
पॉइंट टू फोर। अब सर घर में बैठ के कैसे हम करेंगे, तो करके भी दिखा देंगे, Prakash sir कानपुर वाले हैं। समझ, सात से ये जाएगा, कितनी बार में जाएगा, सत्तर और बयालीस, सात छंग मतलब सात से ये सोलह बार में जाएगा। अब देखो छह दूनी बारह, बारह दूनी चौबीस, यूनिट प्लेस में चार आएगा, और जब नीचे सौ से भाग दोगे तो यूनिट प्लेस में चार ही बना रहेगा, जो कि चार सिर्फ इसी में है, तीन सौ चौरानवे पॉइंट टू फोर में। ये इसका एक वेल नोन प्रॉपर सॉल्यूशन है। किसी को अगर नहीं समझ में आया तो दोबारा देखिए, क्योंकि हर एक चीज को ब्रेक करके बताया है। बोलो हाँ। ये एक प्यारा क्वेश्चन है जहां आपको मेहनत करना पड़ेगा, ठीक है, मेहनत करना पड़ेगा। तो अड़तालीस नंबर हो गया, उनचास नंबर बढ़िया सीखिए मेरे भाई। देखिए हम मेहनत कर रहे हैं, पसीना बहाएंगे तो प्यार से ही सिखाएंगे। यदि किसी पहिए का व्यास बयालीस है तो बारह चक्रों में कितनी दूरी। अब यहां पाई का मल्टीपल देख लो तो उससे भी आंसर आ जाएगा। क्यों? क्योंकि टू पाई आर गुणे एन का खेला होगा। पाई ग्यारह का मल्टीपल, तो ये ग्यारह का मल्टीपल है, ये भी ग्यारह का मल्टीपल है। अब हमारे साथ नहीं, हाँ दोनों में ग्यारह का मल्टीपल है। अब हमारे साथ क्या हो गया, खेला हो गया, या तो ए आंसर या तो बी आंसर। तो ऐसे केस में ही तो सॉल्व करना है, और क्या हवन नहीं करना, इसी में तो सॉल्व करना है। सर कैसे करेंगे? देखो दो ऐसे रखोगे, पाई मतलब बाईस बटा सात, त्रिज्या बयालीस नहीं इक्कीस होगी, और बारह चक्कर सेंटीमीटर में आएगा तो मीटर के लिए सौ से भाग देना पड़ेगा। बोलो हाँ। अब यहां पर कैलकुलेशन आपको चुटकी में, देखो ये दो तो होने ही नहीं है, बक्कड़ या बक्कड़, समझ गए। सात से भाग दो तीन बार में, यूनिट निकालो, दो दूना चार, चार तिया बारह, बारह दूनी चौबीस, मतलब इकाई में चार, सौ से भाग दोगे तो ये आएगा, क्योंकि इसके इकाई में तो पांच है। तो पंद्रह point eight four is the right answer of this question. तो इस क्वेश्चन का आंसर आपके सामने है, बोलो हाँ। क्वेश्चन नंबर, ठीक है, अरे बोलो देवताओं, चले I hope ये क्वेश्चन आप लोग समझ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे। उनचास के बाद पचास नंबर।
एक वृत्ताकार मैदान 12 रुपए प्रति मीटर की दर से इसके चारों ओर बाड़ लगाने की कुल लागत इतना है, मैदान का क्षेत्रफल क्या होगा? मैदान का क्षेत्रफल यानी 11 का मल्टीपल ढूंढ लो। ये 11 का मल्टीपल है, ये भी 11 का मल्टीपल है, ये भी 11 का मल्टीपल है। हाँ, 9 5 14 में से 3 गया, ये मतलब चारों ऑप्शंस 11 का मल्टीपल है। अब पेपर वाला भी कभी-कभी चालाक होता है कि लो भैया लो कर लो, तो अब बताओ चारों के चारों 11 का मल्टीपल, तो अब तो यहां आपका ज्ञान काम आएगा ना, शॉर्टकट काम नहीं आएगा, अब यहां ज्ञान काम आएगा। कहता है एक वृत्ताकार मैदान 12 रुपए प्रति मीटर की दर से इसके चारों ओर बाड़ लगाने के लिए कुल लागत इतना है। देखो 2640 रुपए परिमाप में 12 का भाग, मतलब इसमें 2640 में 12 का भाग दे दो। क्यों? क्योंकि 2 पाई, आप ऐसा समझो बाण कहां लगेगा, उसके परिमाप में लगेगा, यानी 2 पाई आर में लगेगा। 12 का जब गुणा करोगे तो ये 2640 के आएगा। बात को समझ गए होंगे। अब यहां से पहले हमें आर निकालना पड़ेगा। 12 से भाग दो तो 12 दूनी 24, 24 220। अब 2 गुणे पाई मतलब बाईस बटा सात, त्रिज्या आर जो कि बाईस दो सौ बीस के है। दोस्तों चीजों को समझो, 22 से ये जाएगा कितनी बार, 10 बार में जाएगा, और ये 70 बटा 2 यानी 35 इसकी त्रिज्या आएगी। इसकी त्रिज्या क्या आएगी, 70 बटा 2 35 इसकी त्रिज्या आएगी। कहता है मैदान का क्षेत्रफल क्या होगा, पाई यानी बाईस बटा सात, पैंतीस गुणे पैंतीस, खेलो मगर प्यार से। 7 से ये जाएगा 5 बार में, ये हो गया 110 गुणे पैंतीस, मतलब यूनिट प्लेस में जीरो निश्चित हो गया। और अगर यूनिट प्लेस में जीरो निश्चित हो गया, समझदार हो इसका आंसर यूनिट प्लेस में zero, 3850 is the right answer. Question number 50 का आंसर 3850 आएगा। ठीक है, आई होप ये चीज सब समझ गए होंगे। चले आई होप, चले बढ़िया से पढ़िए। 50 के बाद 51 नंबर कहता है 60 डिग्री केंद्रीय कोण वाले किसी वृत्ताखंड का क्षेत्रफल ए है, वृत्त की परिधि सी है, तो ए किसके बराबर होगा? यहां खेल गया, भावनाओं में बहेंगे ये क्वेश्चन गलत हो जाएगा, भावनाओं में बहेंगे तो ये क्वेश्चन क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। भाषा को समझो, 60 डिग्री केंद्रीय कोण वाले किसी वृत्ताखंड का क्षेत्रफल ए है, सभी जानते हैं कि pi r square theta upon 360।
Pi r square theta upon 360 का एरिया ए होगा। अब थीटा में दिया गया है तो पाई आर स्क्वायर ऐसे रखो 60 डिग्री, क्योंकि त्रिज्या तो दी नहीं गई है, 360, ये हमारा ए के बराबर। कहता है वृत्त की परिधि, यहां हमसे सेक्टर का नहीं बोला गया, वृत्त की परिधि तो 2 पाई आर बराबर सी के, स्क्वायर कर दीजिए दोनों का, तो ये 4 pi r pi square r square बराबर सी स्क्वायर। तो हमसे कह रहा है ए का मान किसके बराबर होगा, तो कोई बात नहीं, पाई आर स्क्वायर अपॉन सिक्स, यहां से वैल्यू निकाल लीजिए पाई आर स्क्वायर की, तो सी स्क्वायर अपॉन चार पाई आएगा, सी स्क्वायर अपॉन चार पाई आएगा, सी स्क्वायर अपॉन चार पाई। तो पाई आर स्क्वायर की जो वैल्यू होगी वो सी स्क्वायर अपॉन चार पाई आएगा, यानी सी स्क्वायर चार पाई गुणा सिक्स, यानी सी स्क्वायर छह चौको चौबीस pi, C square upon twenty four pi is the right answer. तो 51 का आंसर आएगा सी स्क्वायर अपॉन 24 पाई। कैसा लगा ईमानदारी से बताइए, ठीक है। थोड़ा सा लेवल है बच्चा, थोड़ा सा लेवल है, हंसी मजाक वाले क्वेश्चन कहां से करा दे। अब देखो यही 2019 में पूछा गया chsl में, अब समझ लो, अब सीडीएस का क्वेश्चन तो है नहीं, अब पूछा गया तो करना पड़ेगा। अब कह दो अंधी मार दो तो कौन सी अंधी मारे, ठीक है, करने से ही होगा, मेहनत से ही होगा, टाइम पास से नहीं होगा, सब मेहनत से। chsl का क्वेश्चन देख लो किस लेवल का है। किसी वृत्त के अंदर एक नियमित षष्ठभुज बनाया गया, वृत्त के क्षेत्रफल का अनुपात उसके उस भाग से क्या होगा जो षष्ठभुज द्वारा कवर नहीं किया गया। एक चीज समझो, किसी वृत्त के अंदर एक षष्ठभुज बनाया गया, तो कोई एक सर्कल ले लेते भाई, ये एक सर्कल ले लिया, इसके अंदर हेक्सागोन बनाया गया, तो वो बना लेंगे हम। ये एक वृत्त के अंदर हमने हेक्सागोन बना लिया। कहता है वृत्त के क्षेत्रफल का अनुपात इसके उस भाग से है जो षष्ठभुज द्वारा कवर नहीं किया गया, यानी जो हमें क्षेत्रफल का अनुपात चाहिए वो इस पोर्शन का चाहिए, ये पोर्शन कवर नहीं किया गया, इस पोर्शन का चाहिए। दोस्तों समझो थोड़ा सा भाई, सेंटर से जो त्रिज्या होगी यही वृत्त की त्रिज्या आर होगी, यही त्रिज्या आर होगी, बोलो हाँ।
मोटा मोटा। अगर मैं सर्कल का एरिया देखूं तो सर्कल का तो एरिया पाई आर स्क्वायर होगा। अब जो ये नॉन शेडेड पोर्शन है उसका एरिया, तो सर्कल के एरिया में से हेक्सागोन का एरिया घटाना है। हेक्सागोन का सिक्स छह इक्विलेटरल ट्रायंगल होते हैं, तो रूट थ्री बाई फोर छह इक्विलेटरल का एरिया यानी समबाहु त्रिभुज का root three by four R square. अब यहां से खेल लो, जिसने खेल लिया वो आंसर जान गया। पाई नहीं कटेगा, पाई ऐसे रहेगा, सभी ऑप्शन में पाई दिख भी रहा है आपको, ठीक है। वो रेशियो में है, कोई दिक्कत नहीं, वो हमसे तो रेशियो बोल रहा है, वो दे ऐसे रहा है तो कोई बात नहीं, कोई दिक्कत नहीं, वो सब कर लेंगे। तो two pi minus three root three by two, two का इधर गुणा कर दो, यानी two pi two pi minus three root three. तो इसे ये बोल सकते हैं कि two pi upon two pi minus three root three, यानी option number A is the right answer. Question number बावन का आंसर ऑप्शन नंबर ए आएगा। बोलो मगर प्यार से। तो दोस्तों अच्छे सीखिए, हर चीज को सीखिए, खुशी मिलेगी एक दिन। बोलो हाँ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पेन चलाना होगा। देखिए advance maths तभी आएगा जब आप थ्योरी को बहुत अच्छे से पढ़ेंगे। जितना थ्योरी को पढ़ेंगे उतना आप निखरेंगे और अच्छे से आंसर बता पाएंगे, ठीक है। अभी काफी क्वेश्चंस कराएंगे, अब थोड़े आसान क्वेश्चन है, बच्चा खुश होकर देखेगा। कहता है चार सेंटीमीटर त्रिज्या वाले अर्धवृत्त के भीतर बनाए जा सकने वाले विशालतम त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या होगा। सीधी सी बात है, अर्धवृत्त में जो हमारा क्या बनेगा त्रिभुज, तो वो ऐसे यही मैक्सिमम बन सकता है, ऐसे मैक्सिमम बन सकता है, ऐसे मैक्सिमम बन सकता है। तो अर्धवृत्त पे बना हुआ कोण समकोण होता है, यानी जो भी बनेगा वो 90 डिग्री पे हो जाएगा। ये सब 90 90 पे ही होंगे, तो सभी बराबर हो जाएंगे। चार सेंटीमीटर त्रिज्या वाले अर्धवृत्त के भीतर बनाए जा सकने वाले विशालतम, तो वो राइट एंगल ही बनेगा। तो ये चार, ये चार, और सीधी सी बात जो इसकी हाइट यहां से पड़ेगी तो वो भी चार होगा, क्योंकि आप समझ गए यही बन सकता है, ठीक है। मैक्सिमम ये वाला बनेगा। तो इसका एरिया एक बटा दो, आठ, बत्तीस बटा दो, यानी सोलह आंसर होगा। तो याद रहे कि कभी भी ऐसी भाषा में बोला जाए तो एक अर्धवृत्त में तो समकोण बनता है और मैक्सिमम तभी बन सकता है जब ये दोनों भुजाएं भी बराबर होंगी। ये आइसोस्केलस में होता है तो ये भी हमारा सेंटर से परपेंडिकुलर होगा, जो इत्थे वही उत्थे होगा। त्रिज्या चार चार दी गई तो ये भी चार हो जाएगा बच्चा, समझ गए, और आंसर निकाल लेंगे। I think so you guys understand. और अगर आप सोचो कि हम तिरछा बना दें, इधर बना दें, तो फिर हम एरिया कहां से निकालें, क्योंकि हमें हाइट नहीं मिलेगी। अब हाइट तो ऐसे परपेंडिकुलर होगी, तो बेसे दिया गया तो हाइट कहां दिया गया, इसलिए डायग्राम को हम ऐसे बनाएंगे। I hope you guys understand. बढ़िया से सीखिए क्वेश्चन को। हाँ, टाइम पास से कोई फायदा नहीं। दो वृत्त की त्रिज्या 20 और 13 है, उस वृत्त की त्रिज्या ज्ञात करो जिसकी परिधि इन दो वृत्तों की परिधि के योग के बराबर। तो 20 13 33 आंसर हो गया इसका। सर कैसे? भाई सीधी सी बात है, two pi R one two pi R two बराबर टू पाई आर थ्री के, यही हमसे चाहता है। और मासूम से दोस्तों आप देखो two pi two pi two pi तो हमारा कैंसिल। अब R one plus R two plus बराबर आर थ्री, यानी बीस प्लस तेरह बराबर किसके, थर्टी थ्री के होगा। The right answer of this question, question number चौवन, थर्टी थ्री आएगा। चलिए प्यारे दोस्तों अच्छे से पढ़िए, ये बेसिक क्वेश्चन है, जिनको नहीं आता थोड़ी थोड़ी थ्योरी पढ़िए। उस वृत्त का कहता the area of the quadrant of the circle whose circumference is 22 will be, the area of the quadrant of a circle whose circumference is 22 will be. अब बच्चा ये क्वेश्चन हम कैसे तेजी से करें, इस पे चर्चा किया जाए। देखो इसमें थोड़ा सा क्लियर, क्वेश्चन तो बहुत आसान है, थोड़ा सा क्लियर नहीं। उस वृत्त के चतुर्थांश का क्षेत्रफल ज्ञात करें जिसकी परिधि 22 है। तो कहीं ना कहीं जो ये परिधि की बात कर रहा है, ये परिधि हमें लग रहा है सर्कल की बात कर रहा है कि सर्कल की परिधि 22 है, ठीक है, सर्कल की परिधि 22 है ये बोलना है। और जो एरिया निकालना है वो क्वाड्रेंट का निकालना है।
समझ गए कि नहीं? तो ये क्वेश्चन की भाषा से हमें बात समझ में आ रही है, ठीक है, अन्यथा फिर इसमें कुछ और करना पड़ेगा। एक चीज समझो मेरे मासूम से दोस्तों, क्या समझना पड़ेगा। देखो, the area of the quadrant of a circle, circle whose circumference 22, मतलब सर्कल का सर्कमफेरेंस बोल रहा है, तो सर्कल का सर्कमफेरेंस दो बाईस बटा सात, त्रिज्या निकालेंगे जो कि 22 के बराबर, त्रिज्या आ गया सात बटा दो। और क्वाड्रेंट का एरिया आज ही लिखवाया था, पाई आर स्क्वायर बाई फोर होता है, पाई मतलब बाईस बटा सात, आर सात बटा दो, सात बटा दो और इसका एक बटा चार। खेलो मगर प्यार से, सात से सात गया, दो से ये ग्यारह बार में जाएगा, ग्यारह into seven seventy seven by eight, नौ अट्ठे बहत्तर यानी नाइन पॉइंट, एक ही ऑप्शन है सिक्स टू फाइव, यही फिर आंसर हो जाएगा। Nine point six two five is the right answer. पहले बोलो हाँ। ये चीज हमने कहां लिखवाई थी? शुरुआत में लिखवा दी थी आज ही के सेशन में, जो बच्चे कंफ्यूजन में हो सर का होगा, यहां आप ध्यान देना, ये चीज हमने यहां लिखवा दी थी, ठीक है, कि क्वाड्रेंट का ये, और साथ ही साथ क्वाड्रेंट का परिमाप हमने पच्चीस बटा सात आर बताया हुआ था। तो ये क्वाड्रेंट का परिमाप बोला गया, बट वहां सर्कल का परिमाप जो कि चवालीस बटा सात आर है, ठीक है। तो क्वेश्चन में आप समझ गए होंगे, जो परिमाप दिया गया वो सर्कल का दिया गया, अगर क्वाड्रेंट का देता तो आंसर कुछ और होता, अगर क्वाड्रेंट का देता तो आंसर कुछ और होता। तो बढ़िया क्वेश्चन है बच्चा, पचपन नंबर हो गया। छप्पन पढ़ेंगे। कहता है किसी कार के पहिए का व्यास दो सौ दस है, कार की चाल इतना है, पहिए को प्रति मिनट कितने चक्कर लगाना चाहिए। अब ये बहुत ज्यादा आता है क्वेश्चन, यहां थोड़ा सा पेशेंस रखना। रीजन क्या है, व्यास सेंटीमीटर में, ये किलोमीटर प्रति घंटा में है। पहले समझो, एक घंटे में एक हजार बीस किलोमीटर चलता है, एक घंटे में साठ मिनट होते हैं और एक सौ बीस किलोमीटर चलता है, तो प्रति मिनट बोला गया तो एक मिनट में दो किलोमीटर, और दो किलोमीटर मतलब दो हजार मीटर। तो ये बात आपको मालूम होनी चाहिए। अब यहां हमने इसको किसमें कन्वर्ट किया है, मीटर में कन्वर्ट किया है।
बोलो हाँ, 2000 मीटर। अभी वहां सेंटीमीटर है, अभी समझना। तो हम जानते हैं कि टू पाई आर गुणे एन बराबर 2000 मीटर, ये मीटर में तो दो ऐसे, पाई मतलब बाईस बटा सात, त्रिज्या 210 का आधा 105 होगा, सेंटीमीटर में तो नीचे 100 से भाग जिससे मीटर में कन्वर्ट हो, एन नंबर ऑफ चक्कर और 2000 ये। अब यहां कैलकुलेशन आएगी और यहां पॉइंट में एग्जैक्ट वैल्यू नहीं आ रही, क्योंकि वैसे तो चक्कर एग्जैक्ट होंगे पर यहां पर पॉइंट में आता हुआ नजर आ रहा है। देखते हैं, 7 से ये 15 बार में गया, 15 दूनी 30 यानी 0 से 0 आ गया। बोलो हाँ, एन बराबर तो ये 20,000 हो जाएगा और बाईस तिहाई छाछठ हो जाएगा। ये भाग देना छत्रिक 18, यानी इन दोनों में से कोई एक आंसर होगा। यहां पर हम रिस्क ले सकते हैं पर हम लेंगे नहीं, हम सॉल्व करेंगे। रिस्क तो हम हर जगह ले सकते हैं पर नहीं लेंगे। 10,000 बटा 33, यहां मोहब्बत से सॉल्व करेंगे क्योंकि हल्की सी गलती आंसर गलत। 3 बार में 99, एक फिर 100, अब यहां 0 लेंगे फिर 3, यानी three point three zero three point zero three is the right answer. तो बढ़िया से देखिए, सावधान रहें, सतर्क रहें और आंसर को सही बताएं। तो 56 नंबर हो गया, बोलो हाँ। याद रहे कॉन्सेप्ट इज द पावर, और ऐसे क्वेश्चन भर भर के एग्जाम में आते हैं, ठीक है। सब कुछ प्रकाश अवस्थी ऐप में मिल जाएगा आपको, प्यार से पढ़ लेना। 56 के बाद 57 नंबर क्वेश्चन, थ्योरी बता दिए इसकी, क्या थ्योरी बताई बता देते हैं, सीधी सी बात है। अगर ये त्रिज्या, ये सरकमफेरेंस और ये एरिया, अगर त्रिज्या 7 होती है तो सरकमफेरेंस 44 होगा और एरिया 154 होगा। अगर त्रिज्या 7 है, सरकमफेरेंस 44 होगा और एरिया 154 होगा। ये बात हर एक बच्चा याद रखना, हर एक बच्चा याद रखना। अब अगर त्रिज्या हम आधी कर देंगे 7/2 तो सरकमफेरेंस 22 होगा और एरिया में 4 से भाग दोगे। अगर त्रिज्या को 2 गुना कर देंगे 14 तो सरकमफेरेंस 2 गुना हो जाएगा और एरिया में 4 का गुणा हो जाएगा तो 616। ये सब बताया हुआ है। दो संकेंद्री वृत्त एक वलय बनाते हैं और वलय की अ-, अ-, अंता और बाहा परिधि, ये दो कॉन्सेंट्रिक सर्कल बोला गया है।
ये कॉन्सेंट्रिक सर्कल के बारे में बोल रहा है, इसकी परिधि 22 है, तो जब 22 परिधि होगी त्रिज्या साढ़े तीन होगी, सीधे आपको सिखाया गया। और परिधि 44 होगी तो त्रिज्या 7 होगी। हमसे ये वाला पोर्शन पूछा गया है, तो सात माइनस साढ़े, सात माइनस साढ़े तीन, तो साढ़े तीन इसका आंसर। कहता वलय की चौड़ाई ज्ञात कीजिए, यानी ये चौड़ाई ज्ञात करनी है और जो कि साढ़े तीन आएगा। आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं मेरे मासूम से दोस्तों, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी हो गया, बोलो हाँ। थोड़ा सा लेबल है, थोड़ा सा अच्छे से पढ़ना पड़ता है इनको, टाइम पास से नहीं होता। चलिए सत्तावन के बाद अट्ठावन, पहले पूरे क्वेश्चन कर लें दो, मगर प्यार से, थोड़ा समय लगेगा। कहता बयालीस मीटर और 26 मीटर व्यास वाले दो छोटे वृत्ताकार मैदानों को एक बड़े वृत्ताकार मैदान द्वारा प्रतिस्थापित किया जाता है। यहां व्यास है, यदि नए मैदान का क्षेत्रफल भी दोनों छोटे मैदानों के क्षेत्रफल के बराबर ही हो तो नए मैदान की त्रिज्या ज्ञात कीजिए। एक चीज समझो, एक चीज समझो मगर प्यार से, यानी इस क्वेश्चन को आपको बड़े प्यार से करना पड़ेगा। देखो भाई, पाई आर वन का स्क्वायर, पाई are to का स्क्वायर, और जो हमें चाहिए तो pi capital R square, pi pi काट दो, ये 42 और 26 व्यास हैं, तो त्रिज्या हो जाएगा 21 का स्क्वायर, ये त्रिज्या हो जाएगा 42 का आधा 21 और तेरह का, छब्बीस का आधा 13, जो कि आर स्क्वायर। यहां निकाल लो, ये 441 हो गया, ये 169 हो गया आर स्क्वायर के, इसको जोड़ो 4 1 5 1 6, तो 610 बराबर आर स्क्वायर। अब यहां से हमें सिर्फ त्रिज्या निकालनी है। अब देखो यहां कोई रॉकेट साइंस नहीं, ना ही खुदा है कि मतलब हम बता दें, मेहनत से जो करेगा वही आंसर। अब देखो 25 का 625 होता है, ये 625 से ज्यादा आएगा, या तो ये होगा ये, तो 23 तो एग्जैक्ट हो नहीं सकता क्योंकि 23 का स्क्वायर सभी जानते हैं 529 है, उससे ज्यादा है, तो यानी ये B is the right answer. जब इसे मेहनत से ईमानदारी से सॉल्व करोगे तो 24.69। थोड़ा सा कभी-कभी कॉमन सेंस भी लेना चाहिए, ऐसा हम सजेस्ट करेंगे, कॉमन सेंस से भी आंसर आते हैं, समझ रहे हैं ना, ठीक है दोस्तों। अभी इसके 6 क्वेश्चन और कराया जाएगा, 6 क्वेश्चन। 58 के बाद 59 नंबर क्वेश्चन।
कहता है एक वृत्त रूपी तार इतना क्षेत्रफल को कवर करती है, इस तार को एक ऐसा आयत बनाने के लिए मोड़ा जा रहा है। देखो पहले ये वृत्त रूपी तार है, ये एक सर्कुलर वायर है जिसका क्षेत्रफल ये है, तो इसका क्षेत्रफल हमें दिया गया 3118.5 पाई आर स्क्वायर, तो पाई की वैल्यू बाईस बटा सात आर स्क्वायर. तो यहां से हमें त्रिज्या निकालनी पड़ेगी, कोई चारा नहीं, कोई अंधी नहीं, सीधी बात है, mts का क्वेश्चन है, कोई अंधी नहीं मार पाओगे आप, ठीक है। हाँ, आप ज्यादा अंधी के चक्कर में गलत कर दोगे, ये भी है। हाँ, निकटतम अनुपात में सात चार है, आयत की लंबाई कितनी हो, लंबाई के तो सात का मल्टीपल, तो लो सारे के सारे ऑप्शन सात के मल्टीपल में, आपके साथ क्या हो जाएगा, खेला हो जाएगा, क्योंकि सारे के सारे ऑप्शन सात के मल्टीपल में, तो ये आपके साथ क्या होगा, खेला, यानी यहां त्रिज्या निकालनी पड़ेगी। एक वृत्त का, अब mts का क्वेश्चन है, एक वृत्त रूपी इतना क्षेत्रफल को कवर करती है, इस तार का ऐसा आयतन, सॉरी ऐसा आयत बनाने के लिए मोड़ा जाता है जिसकी लंबाई चौड़ाई इतनी है, खेला है, समझ गए। तो पहले यहां का इसका परिमाप निकालना पड़ेगा, ये तो भाई अब देखो दशमलव हटाओ, नीचे दस लगाओ, ग्यारह से ये दो बार काटना पड़ेगा, ग्यारह दूनी बाईस, दो बार में, ग्यारह दूनी बाईस, बाईस, तो यहां कितना आ गया 91, एक सेकेंड, ग्यारह दूनी बाईस तो नौ, अब ये हो गया 91, 88, अड़तीस, पांच, अड़तीस तीन बार, ये आएगा 2835 आएगा, 2835 आएगा। अट्ठाईस पैंतीस को हम सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस पैंतीस, सात का गुणा होगा चार सौ पांच, ये हो जाएगा चार सौ पांच गुणा सात बटा दो गुणे दस। देखिए मेहनत से अब हमें त्रिज्या निकालनी, हम अंधी नहीं मार सकते, ना ही आपको मारने का मौका दे सकते हैं। बताओ हम कैसे मार दें अंधी, आए समझ गए? सब कुछ वेल मैनर करना पड़ेगा। सात का स्क्वायर हो गया, ये चीज इक्यासी पंजा होती है, हाँ पांच का ऊपर पांच का नीचे गुणा कर सकता हूं, तो इक्यासी जो कि नौ का स्क्वायर हो गया, पांच का स्क्वायर हो गया, नीचे सौ यानी दस का स्क्वायर हो गया बराबर आर। अब त्रिज्या आर निकलेगी, नौ सत्ते तिरसठ, तिरसठ देखो तिरसठ पंजा बटा दस।
इत्तू से भी अंधी नहीं मार सकते, ये चीज इसका ये आएगा, इसको ऐसे ही रखो। अब इस सर्कल का जो परिमाप, बढ़िया क्वेश्चन है, परिमाप तो टू ऐसे two pi r by seven, तो पाई की value sixty three into five by ten, two pi, pi मतलब बाईस बटा सात ये होगा। यानी ये त्रिज्या है, ये इसका परिमाप है, और ये एक आयत है, देख रहे हैं ये सात एक्स और ये फोर एक्स, तो आयत इसका परिमाप सात चौक सात दूनी चौदह, ग्यारह दूनी बाईस एक्स आएगा। खत्म बात। अब हमें एक्स निकालना है, सब कुछ एक्स पे डिपेंड है। मेहनती क्वेश्चन, कोई बच्चा नहीं पढ़ रहा होगा, सोच रहा होगा आ क्या कर रहा है टीचर। सात छंग बयालीस, सात से ये नौ बार में गया, पांच दूना दस, यानी x बराबर आया नौ। और हमसे कहता है प्रभु सात गुणा नौ, नौ सत्ते तिरसठ, यानी सिक्सटी थ्री आंसर। mts का क्वेश्चन जहरीला क्वेश्चन, क्यों? क्योंकि अगर हम सात के मल्टीपल में जाते तो चारों ऑप्शन सेम थे। अब ऐसे क्वेश्चन कोई नहीं कराता बैठ के कि बच्चे को कराए, बच्चा खुद ही नहीं पढ़ेगा। आए पहले तो कहेगा mts में इतनी मेहनत, अरे कभी कभार ऐसे क्वेश्चन आते हैं पेपर को बर्बाद करने के लिए, समझ गए? मेहनत से सिखाएंगे। 59 के बाद 60 नंबर, किसी आयत के विकर्ण की लंबाई 26 से भुजा 10। अब ये आसान है, ये है तो mts का, अब ये आसान है। देखो किसी आयत के विकर्ण की लंबाई 26 है, तो ये चीज 26 हो गई, भुजा 10 है, तो हम जानते हैं ट्रिपलेट्स 5 12 13, 5 का डबल 10, 12 का 24 और 13 का 26 होता है। तो ये 10 ये 24, कहता है एरिया बताओ, 24 दस्ता 240 आंसर। ये आसान है, तो ये खुशी की बात है, कभी टफ कभी आसान। एक वृत्ताकार पार्क का क्षेत्रफल, अब ये वैसे तो टफ है और फिर आसान है। आसान कैसे? क्योंकि ये ट्रिपलेट्स है, जिसको समझ में आ गया कि ये ट्रिपलेट्स है, क्योंकि ट्रिपलेट जब हम पढ़ाते हैं थ्योरी में देखोगे तो 11 60 61 ट्रिपलेट्स पढ़ाया हुआ है। 11 का स्क्वायर है 121, 121 का आधा साढ़े साठ, साढ़े साठ से पहले 60 आएगा फिर 61, यानी ये ट्रिपलेट्स है। और जब ये ट्रिपलेट्स है तो कहीं ना कहीं अब यही वैल्यू 10 का मल्टीपल है, कोई दिक्कत नहीं, 110 ये राइट एंगल ट्रायंगल को शो करेगा, इसलिए ये क्वेश्चन आसान हो गया। अगर हमें इसका राइट इसका एरिया चाहिए तो एक बटा दो समकोण त्रिभुज का, तो 600 गुणे 110, ये इसका एरिया आ गया। कहता है एक वृत्ताकार पार्क का क्षेत्रफल एक ऐसे त्रिभुजाकार मैदान के क्षेत्रफल का सात बटा पंद्रह के लगभग बराबर है, यानी इस वैल्यू का सात बटा पंद्रह वृत्ताकार त्रिभुज के क्षेत्रफल के बराबर है, तो वृत्ताकार का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर यानी बाईस बटा सात आर स्क्वायर के बराबर है। बस आर निकाल लो, उसका डबल कर देना, व्यास आ जाएगा। खेलो, ज्यादा काटा पीटा ना करो। बाईस से ये पांच बार में गया, पंद्रह दूनी तीस, तीस से ये बीस बार में गया, ये सौ हो गया, सात सत्ते उनचास, उनचास सौ आर स्क्वायर यानी आर बराबर सत्तर हो गया। और हमसे क्या चाहिए, पार्क का व्यास सत्तर दूना एक सौ चालीस, ये इसका आंसर हो गया। और अगर आप इसको ट्रिपलेट्स नहीं समझ पाए कि ये ट्रिपलेट्स है तो ये क्वेश्चन बनने वाला नहीं है। ये बात हमेशा याद रखना, फिर ये क्वेश्चन बनने वाला नहीं है। फिर इकसठ नंबर क्वेश्चन आप फंस जाओगे। ट्रिपलेट्स अगर समझ में आया तो ही ये बन गया, अन्यथा ये क्वेश्चन अच्छे अच्छों से छूट जाएगा। इकसठ के बाद बासठ नंबर क्वेश्चन, यदि किसी वृत्त का क्षेत्रफल एक सौ चौवन है, जब एक सौ चौवन है तो त्रिज्या सात होती है, आज ही लिखवाया है। क्या बताया कि त्रिज्या, परिमाप और एरिया। बताया कि अगर वृत्त की त्रिज्या सात है तो परिमाप चौवालीस, एरिया एक सौ चौवन, और अगर एक सौ चौवन एरिया है तो त्रिज्या सात, यानी यदि किसी वृत्त का क्षेत्रफल एक सौ चौवन है तो त्रिज्या क्या हो गई, सात हो गई सीधे। वृत्त की परिधि, तो उस वृत्त की परिधि और इक्कीस सेंटीमीटर त्रिज्या वाले किसी दूसरे वृत्त की परिधि का अनुपात। देखो हमने यह भी बताया है सारे मासूम से बच्चों को, अगर परिधि में मतलब त्रिज्या में x का गुणा हो तो परिधि में भी x का होगा और एरिया में x square का होगा। तो हमसे कहा तो वृत्त की परिधि, तो वृत्त की परिधि जो पहले सात त्रिज्या है वो तो चवालीस ही रहेगी, और इक्कीस सेंटीमीटर वाला तो सात या इक्कीस यानी त्रिज्या में तीन का गुणा कर देंगे, मतलब सॉरी परिमाप में तीन, क्योंकि त्रिज्या में तीन का होगा तो परिमाप में तीन, चवालीस से चवालीस जाएगा, one is to three is the right answer. तो ये क्वेश्चन का आंसर वन is to three आएगा। थ्योरी आपको कई बार आज ही बताई है। किसी वर्ग तथा वृत्त का परिमाप समान है, दोनों का परिमाप समान है। वर्ग की भुजा हमने x मान ली तो फोर एक्स हो गया, और वृत्त का परिमाप टू पाई are के बराबर है। यदि वृत्त का क्षेत्रफल, यदि वृत्त का क्षेत्रफल इतना है तो तेरह सौ छियासी, तो वृत्त का क्षेत्रफल बाईस बटा सात आर स्क्वायर जो कि तेरह सौ छियासी है, यहां से त्रिज्या निकालनी पड़ेगी। ग्यारह से ये दो बार में गया, ग्यारह से काटो, ग्यारह एक कम ग्यारह, अट्ठाईस।
एक सौ छब्बीस, दो से काटो तो तिरसठ बार में, यानी आर स्क्वायर बराबर सात का स्क्वायर और नौ, क्योंकि नौ सत्ते तिरसठ होता है तो सात इधर आ जाएगा, यानी आर बराबर सात तीन इक्कीस, यानी त्रिज्या इसकी इक्कीस आ गई। कितनी आ गई? इक्कीस। कितनी आ गई? इक्कीस। यहां रखो चार एक्स दो बाईस बटा सात त्रिज्या इक्कीस, सारा खेला है ये तीन बार में गया चार से, यानी x बराबर तैंतीस आ गया। तो हमसे कहता है वर्ग का क्षेत्रफल, तो तैंतीस का स्क्वायर वन जीरो एट नाइन होता है। बढ़िया क्वेश्चन है, यही इसका आंसर है एसएससी जीडी कांस्टेबल का। और एक क्वेश्चन और, सारे क्वेश्चन मिलते हैं भैया सारे। कहता है एक रेस ट्रैक एक रिंग के आकार में जिसकी आंतरिक बाहरी इतना है, इतने ट्रैक में क्या व्यय आएगा। ग्यारह का मल्टीपल आप ढूंढ लो, जो होगा वो आंसर आठ छह चौदह, चौदह और एक पंद्रह, नौ छह पंद्रह यानी ये है, नौ सात सोलह, सोलह दो अठारह, ये भी ग्यारह का मल्टीपल है, आठ दो दस, दो बारह ये नहीं है, पंद्रह एक सोलह चौदह नहीं है। इनमें पहले देखो कोई मिस्टेक तो नहीं है, नौ सात सोलह, सोलह सत्रह अठारह, नौ दो अठारह है, आठ छह चौदह, एक पंद्रह, नौ छह पंद्रह, यानी ऑप्शन नंबर ए और सी में से कोई एक है। यानी यहां आपको थोड़ी सी मेहनत करनी पड़ जाएगी, क्योंकि अब अंधी से काम नहीं चलेगा, लगना ही नहीं है अंधी। हां अगर अंधी लगाना है तो अभी लग सकता है। सर कैसे? जो भी आएगा छह का गुणा करेंगे, छह एक इवन नंबर होता है तो ऑड में हम जा नहीं सकते, यानी इवन आंसर हो जाएगा वन नाइन एट सिक्स सिक्स। पहले बोलो हां, लेकिन अगर यहां पर कोई ऐसी वैल्यू होगी जिससे ये कट जाएगा तो फिर इसमें आंसर आपका जल्दबाजी में गलत, क्योंकि ऑप्शन नंबर सी है। समझ गए क्यों? क्योंकि यहां अगर नीचे अगर दो का मल्टीपल आएगा तो छह में दो से भाग दोगे तीन बचेगा, तो तीन का मल्टीपल तो नौ भी होता है छह भी होता है, तो फिर खेला हो जाएगा। हो सकता है ए आंसर, हो सकता है सी। अब आपको कॉन्सेप्ट पे ही जाना पड़ेगा। भाई क्या करें, शॉर्टकट तो बहुत बता दिया, अब जाना पड़ेगा, मजबूरी है। एक रेस ट्रैक एक रिंग के आकार में जिसकी आंतरिक और बाहरी परिधि इतनी है, टू पाई आर बराबर चार सौ चालीस।
ये हो जाता है चवालीस बटा सात आर बराबर चार। वैसे तो मुझे मालूम है सत्तर आएगा, पर नहीं करेंगे। आर बराबर सत्तर, मतलब पहले की त्रिज्या आर वन सत्तर है, दूसरे की त्रिज्या तो वही चवालीस बटा सात आर सीधे टू पाई are का मतलब चवालीस बटा सात आर होता है, जो कि फाइव जीरो सिक्स के बराबर। चवालीस से देखो कटता है, कहोगे नहीं कटता सर, मत काटो, ग्यारह से तो कटता है, ग्यारह से ये चार बार में गया, ग्यारह से जाएगा छियालीस बार में, दो से तेईस बार में। अब नहीं कट रहा तो बात की बात है, तेईस सत्ते कर लो या दो से भाग दो, साढ़े ग्यारह सत्ते, सात पना पैंतीस, तीन हासिल सतहत्तर, सतहत्तर तीन अठहत्तर, यहां त्रिज्या आ जाएगी सेवेंटी एट पॉइंट फाइव। पांच सौ छह लिखा है ना, चवालीस छाछठ, कुछ गड़बड़ तो नहीं लग रहा है ना, यहां गड़बड़ है। सात पना पैंतीस सतहत्तर तीन, आर बराबर अस्सी पॉइंट पांच। तो भैया अब सॉल्व करना पड़ेगा, हमें इस पोर्शन का एरिया चाहिए, तो पाई मतलब बाईस बटा सात ऐसे, बड़ी त्रिज्या जो कि अस्सी पॉइंट पांच का होल स्क्वायर, छुटकी त्रिज्या यानी सत्तर का होल स्क्वायर, और पूरे में छह का गुणा। देखिए करना पड़ेगा, करने से ही होगा। अस्सी पॉइंट पांच में से अगर सत्तर घटाओगे तो दस दशमलव पांच, दस दशमलव पांच का मतलब साढ़े दस का मतलब इक्कीस बटा दो होता है। दोनों को जोड़ोगे तो एक सौ पचास दशमलव पांच, तो एक सौ पचास दशमलव पांच का मतलब एक सौ पचास, तीन सौ एक बटा दो होता है, और गुणे छह। अब कर लो इसको प्यार से, कैलकुलेशन है, मजबूरी है हमारी। सात से ये तीन बार में गया, दो से ये ग्यारह बार में गया, दो से ये तीन बार में गया, तीन त्रिका नौ, यूनिट प्लेस में नौ आ रहा है, यानी यही आंसर होगा। इसको सॉल्व करोगे तो ग्यारह गुणे तीन गुणे तीन गुणे तीन सौ एक, इसको कैलकुलेट करोगे टू नाइन सेवन नाइन नाइन आएगा। ठीक है, तो ये एक प्यारा सा क्वेश्चन था चौसठ नंबर, जिसे हमने बता दिया। प्यारे दोस्तों, थ्योरी को जरूर पढ़ना, advance maths की पचास घंटे के आसपास हमने थ्योरी पढ़ाई है MENSURATION और ज्योमेट्री की प्रकाश अवस्थी ऐप में। बिना थ्योरी के आपके क्वेश्चन एक दिन बन जाएंगे, दो दिन बन जाएंगे, पर नया क्वेश्चन कभी नहीं बनेगा जल्दबाजी में। और बनने को तो बन जाएगा भाई, प्रैक्टिस अच्छी है तो बातें अलग है। थ्योरी को जरूर पढ़ो, कॉन्सेप्ट is the power.